हेलो डियर, मैं कमल छाबड़ा आपका फिर से स्वागत करता हूं E1 coaching center YouTube platform पे। तो आज का हमारा जो टॉपिक रहेगा वो रहेगा पिछले सभी एग्ज़ाम में, SSC के सभी एग्ज़ाम्स में आए हुए जितने भी हमारे टॉप लेवल के Mathematical operations के क्वेश्चंस हैं वो आज इस सेशन में हम डिस्कस करने जा रहे हैं। टॉप लेवल के, बेसिक वाला बिल्कुल भी नहीं होगा। अब कईयों को ये लगता होगा कि ये कोई नया टॉपिक है, ये नया टॉपिक नहीं है, क्योंकि कुछ एक बुक्स में ना इसका नेम जो है वो थोड़ा डिफरेंट होता है। कुछ एक बुक्स में इसे कोडेड इक्वेशन भी बोलते हैं। अगर ज़्यादा डिटेल में जाएं तो इसको फिक्टिशियल सिंबल के नाम से भी जाना जाता है, और कुछ एक बुक्स में इसे सिंबल एंड नोटेशन के नाम से भी जानते हैं। तो अलग अलग नेम्स हैं, फ़र्क नहीं पड़ता, क्वेश्चन की टाइप तो सेम ही रहेगी। तो अब हमारा जो टॉपिक होगा वो रहेगा मैथमेटिकल ऑपरेशन। बेसिकली इसमें क्या है, आपका जो फॉलो होगा वो रहेगा बोर्ड मास का rule, bracket of division, multiplication, addition and subtraction. तो ये तो आप सभी को पता ही होगा खैर। तो जिसमें कि हम ऑफ से लेके या कह सकते हैं ब्रैकेट भी इनरोल होंगी आज के सेशन में, क्योंकि पिछले साल के क्वेश्चन में पूछे गए थे। ऑफ बहुत ही रेयर यूज हुआ था, बाकी तो टर्म्स आपको पता ही है किस तरह से सीक्वेंस में हमें सॉल्व करनी है। तो चलिए टॉप लेवल के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। तो इसमें एक पहली टाइप हमारी जो बेसिक वाली रहती है ना, उसमें रहती है सिर्फ और सिर्फ साइन कन्वर्जन्स, कि plus means minus, minus means multiply, multiply means divide. ये आपने काफ़ी बार देखा होगा। तो उसमें क्या है, साइंस की रिप्लेसमेंट होती है और हम इक्वेशन को बोर्ड मास रूल के थ्रू जो है वो सॉल्व कर देते हैं। तो वो वाली टाइप नहीं डिस्कस करेंगे क्योंकि वो आए भी सिर्फ तीन या चार शिफ्ट के अंदर ही थे, बहुत ईजी लेवल के क्वेश्चंस होते हैं। तो हम करेंगे जहां पर टाइम टेकिंग टास्क रहता है आपका एग्जाम में जाके। इस तरह के क्वेश्चन के ऊपर और भी वैरायटीज़ हैं, इंटरचेंज करना होता है साइंस को, नंबर्स को, डिजिट्स को। तो धीरे धीरे जो है मैं इन टॉप लेवल के क्वेश्चन में भी जो है लेवल इंक्रीज करता रहूँगा। तो सेशन को पूरा देखना, और इस सेशन को देखने से पहले जितने भी हम यहाँ पर क्वेश्चन सामने रखेंगे उसे आपको सॉल्व करके देखना है, ठीक है। अगर आपको लगता है कि हाँ ये मेरे लिए टाइम टेकिंग था तो ही इसके सॉल्यूशंस के ऊपर जाइएगा, डिटेल में देखिएगा, ओके। और टेलीग्राम का चैनल जो है ज्वाइन करना मत भूलना, क्योंकि ये सभी सेशंस की पीडीएफ जो है आपको वहीं पर जाके अवेलेबल होगी। चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन भी प्रेस कर लो, क्योंकि अब रेगुलर बेसिस पे ही वीडियोस आने वाली हैं और जल्दी जल्दी हम सारे के सारे टॉपिक्स कवर करने वाले हैं, ठीक है। शेयर भी कर देना बाकियों के साथ। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये टाइप तो आपने देख ही रखी होगी। तो इसमें क्या करना होता है, हमें जो ये इक्वेशन गिवन है, हमें एक समीकरण गिवन है, उसमें जो है हमें इन सिंबल्स को किसी सीक्वेंस में गिवन साइंस के साथ रिप्लेस करना है और हमें बताना है कि हमारी इक्वेशन करेक्ट बन पाए। तो ये साइंस का सीक्वेंस जो है आपको ऑप्शन में गिवन है। स्टार्टिंग है तो थोड़ा सा फ्लो बनाने के लिए मैं धीरे धीरे समझा दूंगा, फिर स्पीड पकड़ेंगे, ठीक है। तो चलिए साइंस का सीक्वेंस जो है हमें पिक करना है, कौन सा ऑप्शन वैलिड होगा जो इस इक्वेशन को करेक्ट बना देगा।
अब क्वेश्चन को स्टार्ट करने से पहले बस आपको ये चीज़ आइडेंटिफाई करनी होती है कि आपका कौन सा ऑप्शन एलिमिनेट हो सकता है। ऑप्शन क्यों एलिमिनेट करेंगे? क्योंकि ये क्वेश्चन को सॉल्व करने का कोई ऑल्टरनेट नहीं है, आपको सारे के सारे क्वेश्चन ऑप्शंस के थ्रू ही करने होते हैं। या मैं कह सकता हूं कि इसमें जो है आपका नंबर्स के साथ अगर आपको खेलना आता है ना, तो आप क्वेश्चन को और ज़्यादा ईजिली सॉल्व कर सकते हो। वो आपका हिट एंड ट्रायल मेथड हो जाता है, वो भी डिस्कस करेंगे बीच बीच में। अब ऑप्शंस को एलिमिनेट कैसे करना है, सबसे पहले आपका टारगेट क्या होगा पूरी की पूरी इक्वेशन में। आगे जितने भी इस लेवल के क्वेश्चन करेंगे ना डिस्कस, सेम ही हम कॉमन पॉइंट ही डिस्कस करेंगे। इक्वेशन में सबसे बड़ा नंबर उठा लो, जो आपको लगता है ये सबसे बड़ा नंबर है आप उसे उठा लो, ठीक है। अब उस बड़े नंबर के बाद आपको एक छोटा नंबर देखना है, दिखाई दे रहा है देखो जैसे 138 के बाद क्या है 23। अब ये देखिए क्या 138 23 का मल्टीपल है? 138 जो है वो 23 का मल्टीपल है, बिल्कुल है। अगर मैं 23 को 6 से मल्टीप्लाई करूं तो 138 है आएगा। तो मतलब कि 138 जो है वो एग्जैक्टली डिविजिबल है 23 के साथ। तो यहां से आप हिट एंड ट्राई लगा सकते हो कि जो आपका इन सिंबल्स का सीक्वेंस है उसमें दूसरे प्लेस पे कौन सा साइन आना चाहिए, डिवाइडेड बाय का, डिवाइडेड बाय का साइन आना चाहिए। तो डिवाइडेड बाय का साइन देखो दूसरे प्लेस पे कहां पर आ रहा है, सिर्फ और सिर्फ आपको सी ऑप्शन में दिखाई पड़ रहा है। ये 99% केसेस में ऐसा ही देखने को मिलेगा कि जब भी एक बड़े नंबर के बाद एक छोटा नंबर अवेलेबल हो और वो बड़ा नंबर उस छोटे नंबर का मल्टीपल बन के आए तो उन दोनों के बीच में डिवाइड का साइन पक्का आएगा। तो मतलब कि यहाँ पर डिवाइड का साइन आपको कहाँ चाहिए, दूसरे प्लेस पे चाहिए। देखो कितने हमारे पास सिंबल्स हैं यहाँ पर, 1 2 3 4, तो ऑप्शन में भी देखिए चार चार साइन ही गिवन है। तो आपको दूसरे प्लेस पे डिवाइड चाहिए, सिर्फ आपको सी ऑप्शन में दिखाई दे रहा है, तो आप इसी ऑप्शन को यहाँ पर प्लेस कर दो। तो इक्वेशन हमारी क्या बनेगी, 68 प्लस 138 डिवाइडेड बाय 23, उसके बाद क्या आ रहा है minus fifty four is equal to 20। तो हमारा रिजल्ट जो है वो लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड इक्वल होनी चाहिए, मतलब यहाँ पर रिजल्ट कितना आना चाहिए, 20 आना चाहिए। तो इसके बाद देखिए 68 प्लस मैंने क्या कहा था, 23 को 6 से मल्टीप्लाई करो तो ही 138 आएगा। तो इन दोनों का रिजल्ट बोर्ड मास रूल के थ्रू पहले डिवाइड सॉल्व करेंगे, इधर कितना आ गया 6 माइनस फिफ्टी फोर। तो देखिए आगे क्या होगा, 68 प्लस 6 कितना हो गया 74, चौहत्तर में से 54 माइनस कर दो तो कितना आ गया रिजल्ट हमारे पास यहाँ पर 20। तो यहाँ पर हमारी लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड इक्वल बनी। तो मतलब ये जो साइन का सीक्वेंस था ऑप्शन नंबर सी के अंदर, वो आपकी गिवन इक्वेशन को क्या कर रहा है, सेटिस्फाई कर रहा है। बहुत सी शिफ्ट के अंदर ये क्वेश्चन जो है इस लेवल के पूछे गए थे, हालांकि इससे हाई लेवल भी आया था, वो आपको आगे देखने को मिलेंगे, ठीक है, क्योंकि सारे क्वेश्चन मैंने प्रीवियस ईयर के एग्जाम से उठाए हैं जो मुझे लगता था हाँ बढ़िया लेवल का क्वेश्चन है, ईजी वाले तो सारे ही कर लेते हैं। तो आइडिया हो गया होगा, ठीक है, सॉल्व करने का तरीका पता चल गया होगा। अब हम धीरे धीरे स्पीड इंक्रीज करते रहेंगे। सिमिलरली इस क्वेश्चन में देखिए क्या है, अगेन यहाँ पर देखिए 48 को अगर मैं फोकस करूं, क्योंकि बड़ा नंबर वही दिखाई दे रहा है, 48 के बाद क्या आ रहा है 12, तो 48 12 का मल्टीपल भी है, 12 को 4 से गुणा करो देखो 48 आता है। तो वैसी बात है, यहाँ पर आपके माइंड में क्या आएगा कि डिवाइड का साइन आना चाहिए, तो ऑप्शन ऐसा चूज करो जिसमें फर्स्ट प्लेस पे डिवाइडेड बाय का साइन हो। डिवाइड का साइन यहाँ पर अवेलेबल है देखिए सी ऑप्शन के अंदर, तो आप इसी ऑप्शन को सबसे पहले फिक्स कर सकते हो। जैसे कि इक्वेशन क्या बनेगी, 48 divided by 12 into eight plus fifteen minus three is equal to forty four. अब सॉल्व कर लेते हैं, बोर्ड मास रूल लगाएंगे तो पहले डिवाइड सॉल्व होगा, four into eight plus fifteen minus three, कितना आ गया ये बत्तीस प्लस पंद्रह। जब आपके पास यहाँ पर लास्ट में एडिशन और सब्ट्रैक्शन वाले साइन रह जाए ना, तो आप कुछ भी पहले कर सकते हो, ये मैटर नहीं करता, बट करना ध्यान से, ये देखना है किस नंबर के साथ माइनस का साइन है, किस नंबर के साथ प्लस का साइन है। प्लस वाली टर्म्स को अलग ले लो, माइनस वाली टर्म्स को अलग ले लो। तो बत्तीस और पंद्रह कितने हो गए, फोर्टी सेवन, सैंतालीस में से तीन कम कर दो, कितना रिजल्ट आ गया 44। मतलब हमारा सी ऑप्शन में जो गिवन सीक्वेंस है साइंस का, अगर हम उन्हें इन सिंबल के साथ रिप्लेस करेंगे तो आपकी इक्वेशन को क्या कर देगा, वो करेक्ट बना देगा, मतलब सही कर देगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट, फिर से आपको अगेन यहाँ पर क्या दिखाई दे रहा है, 135, बड़ा नंबर है, बड़े नंबर के बाद एक छोटा नंबर है 15, और 15 का मल्टीपल बन के बैठा है ये 135। 15 को 9 से गुणा करो 135 आ रहा है। अब देखो ये मैंने जो है पिछले साल से ही क्वेश्चन उठाया है, और आप ये भी ये देखेंगे कि एक आधी टाइप को छोड़ के ना मैथमेटिकल ऑपरेशन में मोस्टली क्वेश्चंस जो हैं वो ऑप्शंस के थ्रू ही अटेम्प्ट होते हैं, और 70 टू 80% चांसेस ये रहते हैं कि अगर आपका क्वेश्चन जो है ऑप्शन के थ्रू सॉल्व हो रहा है तो मोस्ट ऑफ द टाइम आपका जो आंसर रहेगा ना वो ऑप्शन सी या ऑप्शन डी में मोस्टली दिखाई देगा आपको। आप इस सेशन को देखिएगा, आपको खुद फील होगा इस चीज़ के बारे में कि हाँ मोस्टली हमारा आंसर जो है सी या डी ऑप्शन में ही आ रहा है। ये कब काम आती है टेक्निक, जब आपका कोई भी ऑप्शन एलिमिनेट ना हो रहा हो। ओके, अब यहाँ पर हमने पिछले दो क्वेश्चन देखे, दोनों में ही सी ऑप्शन था। अब यहाँ पर भी क्या लग रहा है, सी ही ऑप्शन लग रहा है, क्योंकि अगर 135 15 का मल्टीपल है और डिवाइड का साइन आना चाहिए तो पहले प्लेस पे डिवाइड का साइन तो आपको सिर्फ एक ही ऑप्शन में दिखाई दे रहा है ना। तो चलो सेटिस्फाई करवाते हैं एक बार, इसे करके देखते हैं। ये हिट एंड ट्रायल ही रहेगा, आपको सॉल्व करके जरूर देखना है इस चीज़ को। ठीक है, चलिए प्लस टू माइनस तेरह इज इक्वल टू सोलह। इसको सॉल्व करने पे पहले डिवाइड नौ गुणा तीन प्लस दो माइनस तेरह, ये कितना आ गया, गुणा करेंगे सत्ताईस प्लस दो माइनस तेरह। अब आपकी कॉल है, जो मर्जी पहले फॉलो अप कर लो। सत्ताईस और दो कितने हो गए, उनतीस, ट्वेंटी नाइन में अगर तेरह कम कर देंगे तो रिजल्ट कितना आ जाएगा, सिक्सटीन। तो यहाँ पर भी हमारा करेक्ट आंसर क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर सी।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ठीक है, धीरे धीरे लेवल बढ़ेगा, मैंने पहले क्लियर किया था। अब ध्यान से देखिए, फिर से हमें साइंस का सीक्वेंस उठाना है, ऑप्शंस को रियलाइज करो। हर एक ऑप्शन के अंदर पहले दो साइंस जो हैं वो कॉमन है। देखो पहले दो साइंस जो हैं वो कॉमन है, मल्टीप्लाई एंड डिवाइड। पहले दो साइंस कॉमन है मतलब इनका रिजल्ट जो है हर ऑप्शन में जो है वो सेम आने वाला है। अब यहां पर मैं आपको हिट एंड ट्रायल लगाना सिखाऊंगा। देखिए ध्यान से, अगर मैं इसे सॉल्व करता हूं तो पहले दो साइन कौन कौन से हैं, मल्टीप्लाई और डिवाइड। चलो इसे एक बार सॉल्व करते हैं, बाद में बैठे हुए हैं टर्म्स, उसको बाद में रियलाइज करते हैं, ठीक है। चलो 18 गुणा 3, पहले डिवाइड सॉल्व होगा, देखिए कितना हो गया, इनका रिजल्ट कितना आ गया 54। 54 के बाद आपके पास 5, 6 और तिरपन है, 5, 6 और क्या आ रहा है तिरपन, 53। तो कहने का मतलब यहां पर जो हमारा रिजल्ट बनने वाला है ना, या तो इन दोनों और इन दोनों को मिला के वो इक्वेट होगा, या इन तीनों के साथ ये इक्वेट वैल्यू हो जाएगी। यहां पर आपको लगाना है hit and trial. Hit and trial अगर लगाने बैठे तो ध्यान देने वाली बात यहां पर यह है, इक्वल टू का साइन मैटर करेगा। या तो यहां पर हर ऑप्शन में इक्वल टू जो है वो लास्ट पे प्लेस किया जाता है। सपोज यहां पर होता इक्वल टू का साइन, तो मतलब कि इन्हीं तीनों टर्म से मेरे पास क्या आएगा 53, अगर हर ऑप्शन में होता तो। बट हर ऑप्शन के अंदर वो इक्वल टू का साइन जो है वो वेरी कर रहा है। देखो यहाँ पर आखिरी से तीसरे प्लेस पे आया, यहाँ पर आखिरी प्लेस पे आया, यहाँ पर सेकंड लास्ट पे आया, यहाँ पर लास्ट पे आया। तो मतलब आपको हिट एंड ट्रायल लगाना पड़ेगा खुद से ही। अब कैसे, अब आपको नंबर्स के साथ खेलना है। नंबर्स के साथ कैसे खेल सकते हो कि इक्वेशन आपकी करेक्ट बन जाए, क्रिएटिविटी दिखानी है। अगर मैं इन दोनों और इन दोनों को आपस में जोड़ दूं, 54 प्लस 5 कितना हो गया 59, 53 प्लस 6 भी कितना होता है 59 ही तो होता है। मतलब यहाँ पर प्लस का साइन, इधर इक्वल टू का साइन, इधर प्लस का साइन। क्रॉस चेक करते हैं क्या किसी ऑप्शन में गिवन था, आपको देखो किसी भी ऑप्शन में नहीं दिखाई दे रहा, मतलब यहाँ पर प्लस का साइन 59 बन जाता, इधर भी प्लस का साइन, यहाँ पर भी 59 बन जाता, बीच में आ जाता इक्वल टू, बट कहीं पर भी आपको दो प्लस के साइंस नहीं अवेलेबल। तो आपको और क्रिएटिविटी दिखानी होगी यहाँ पर साइंस के साथ। और क्या चीज़ें आप जो है फॉलोअप कर सकते हो। अगर मैं 54 में 5 जोड़ दूं, 54 में 5 जोड़ दूं 59, उसी में 6 कम कर दूं तो भी तो 53 आता है। तो मतलब कि यहाँ पर प्लस का साइन रख दिया जाए, यहाँ पर माइनस का साइन रख दिया जाए, जो कि किसके इक्वल बन जाएगा 53 के। तो ये सीक्वेंस देखिए, पहले दो तो कॉमन ही है, मल्टीप्लाई और डिवाइड का, उसके बाद इन सीक्वेंस को टारगेट करो, that is plus minus equal to. तो प्लस माइनस इक्वल टू आपको कहाँ दिखाई दे रहे हैं तीनों एक ही सीक्वेंस में, ऑप्शन नंबर बी। तो ये हमारा करेक्ट आंसर। ये होता है हिट एंड ट्रायल। तो पहली प्रायोरिटी रहती है ऑप्शंस एलिमिनेट करो। अगर ऑप्शंस एलिमिनेट नहीं हो रहे तो आपको इन्हीं नंबर्स के साथ थोड़ी क्रिएटिविटी दिखानी है, थोड़ा लॉजिक फॉलो अप करना है, उसके बाद अपने अकॉर्डिंगली आप साइंस फिल कर सकते हो। नेक्स्ट देखिए फिर से, अब यहाँ पर सबसे बड़ा नंबर उठा लो, बड़ा नंबर आपको 133 दिखाई दे रहा है।
133 के बाद क्या अवेलेबल है आपको? 19 अवेलेबल है। तो देखिए क्या 133 जो है 19 का मल्टीपल है? जी बिल्कुल है। तो 19 को किस नंबर से मैं मल्टीप्लाई करूं कि 133 बने? 19 को 7 से कर दो, 133 बन जाएगा। तो मतलब कि 1 2 3 4 चौथे प्लेस पे डिवाइड होना चाहिए आ, या राइट हैंड से दूसरे प्लेस पे डिवाइड का साइन होना चाहिए। तो ऑप्शन पकड़ो, यहाँ पर चौथे प्लेस पे मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई, इन दोनों में से मेरा कोई एक आंसर होगा, इन दोनों में से मेरा कोई आंसर होगा। अब अगर इन दोनों को ही हम टारगेट कर रहे हैं, सिर्फ इन दोनों को ही अगर हम टारगेट कर रहे हैं, तो मल्टीप्लाई का साइन भी दोनों में कॉमन ही है। वैसे आंसर ये भी हो सकता है, अगर फर्स्ट प्लेस पे अगर मैं डिवाइड यहाँ पर फिल करूँ तो चौदह सात का मल्टीपल नहीं बनता, बिल्कुल बनता है। पहले दो भी हो सकते हैं, बट प्रायोरिटी हम इनको देंगे, ठीक है, प्रायोरिटी इनको देंगे। क्योंकि अगर मैं मल्टीप्लाई यहाँ पर फिल कर देता हूँ, इन दोनों को मैं क्यों इग्नोर कर रहा हूँ, क्योंकि 133 को 19 से गुणा करोगे तो 2700 के करीब वैल्यू बनेगी। रिजल्ट तो मेरे पास थ्री डिजिट में है, ठीक है, इनको सॉल्व करने पे कहीं ना कहीं आपका फोर डिजिट में आएगा आंसर। तो हम इन दो ऑप्शंस को तो इग्नोर ही करके चलेंगे। आप ऐसे भी क्रिएटिविटी लगा सकते हो। तो चलो इनको पकड़ते हैं सबसे पहले। यहाँ पर डिफरेंस कहाँ आ रहा है? सिर्फ प्लस और माइनस में, मतलब कि इन दो प्लेसेस पे, बाकी सारा तो सेम ही रहेगा। मल्टीप्लाई का साइन जो है वो सेम रहेगा। देखो चौदह को सात से मल्टीप्लाई करेंगे क्योंकि दोनों में ही पहला साइन जो है वो मल्टीप्लाई का है। उसके बाद हमें पता नहीं है क्या आएगा, तो रिजल्ट यहाँ पर क्या आ रहा है थर्टी नाइन। फिर उसके बाद हमें पता नहीं क्या आएगा, एक सौ तैंतीस डिवाइडेड बाय नाइनटीन, और लास्ट में इक्वल टू में रिजल्ट कितना चाहिए वन थर्टी। अब आगे देखिए क्या है। अब देखो नो डाउट यहां मैटर करता है कि पहले डिवाइड सॉल्व होगा, फिर उसके बाद अगले स्टेप में मल्टीप्लाई आएगा। अब यहां पर मैं आपको एक लॉजिक क्लियर कर देता हूं। अगर मल्टीप्लाई और डिवाइड के साइन में कहीं भी कनेक्शन नहीं है, कहने का मतलब अगर मैं मल्टीप्लाई यहां पर देखता कि यहां मल्टीप्लाई आ रहा है फिर उसके साथ कोई नंबर है, फिर आपको अलग अलग स्टेप में क्वेश्चन को सॉल्व करना है। पहले एक स्टेप में डिवाइड कीजिए, फिर अगले स्टेप में मल्टीप्लाई कीजिए। अब देखो डिवाइड और मल्टीप्लाई में काफ़ी गैप आ रहा है, इसका इसके साथ कोई कनेक्शन नहीं है, तो मल्टीप्लाई और डिवाइड इस तरह के क्वेश्चन में एक ही स्टेप में आप कर सकते हो। एग्जाम ओरिएंटेड अप्रोच बता रहा हूं, अगर आपको टाइम सेव करना है। इसको अलग से सॉल्व कर लो क्योंकि इसका इंपैक्ट इसके ऊपर या इसका इंपैक्ट इसके ऊपर नहीं पड़ने वाला। क्यों? क्योंकि बीच में माइनस और प्लस के साइन आने वाले हैं। यहाँ पर आ गया थर्टी नाइन, फिर उसके बाद उन्नीस को सात से मल्टीप्लाई करो तो एक सौ तैंतीस आएगा। उसके बाद आपको दिखानी है क्रिएटिविटी। क्रिएटिविटी कैसे दिखाओगे? हमें रिजल्ट कितना चाहिए 130। अगर 130 तक पहुंचना भी है तो मैं अगर 98 में 39 जोड़ दूं, अट्ठानवे में उनतालीस जोड़ दें तो कितना आ जाएगा एक सौ सैंतीस। एक सौ सैंतीस में सात कम कर दो, एक सौ तीस ही तो बनेगा। तो यहाँ पर प्लस का साइन और यहाँ पर माइनस का साइन, मतलब कि मल्टीप्लाई और डिवाइड तो फिक्स हमने देखा ही था, तो पहले प्लस आएगा और फिर क्या आएगा माइनस आएगा। तो यहाँ पर भी आंसर क्या आएगा ऑप्शन नंबर बी। हर एक चीज़ क्लियरिटी में बता रहा हूँ तो इसलिए थोड़ा टाइम टेकिंग लग रहा होगा।
ठीक है। बट घबराइएगा मत, जब आप उसे खुद से प्रैक्टिस करेंगे ना तो गारंटी के साथ कहता हूँ अगर ये अप्रोच लगाओगे तो विद इन सेकेंड क्वेश्चन सॉल्व होगा, विद इन सेकेंड्स में। चलिए नेक्स्ट देखिए फिर से। अब यहाँ पर चौंसठ देखा बड़ा नंबर है, चौंसठ के बाद क्या आ रहा है ग्यारह, क्या चौंसठ ग्यारह का मल्टीपल है? बिल्कुल भी नहीं है। तो यहाँ पर हम नहीं सोचेंगे कि डिवाइड का साइन आएगा। उसके बाद अगर अप्रोच करें फोर्टी टू, तो फोर्टी टू सेवन का मल्टीपल है, सात छः बयालीस होता है ना, तो मतलब पहला प्लेस जो है वो किसको रिप्लेस करना चाहिए, डिवाइड को। तो डिवाइड का साइन जो है ए या डी ऑप्शन में है, हम इन दोनों को इग्नोर करके चल सकते हैं। हम ये नहीं कहेंगे कि ये एलिमिनेट हो चुके हैं, ठीक है, ये बात ध्यान से समझिएगा। हम इनको ये नहीं कहेंगे कि एलिमिनेट ही हो चुके हैं, हम इनको इग्नोर करके चल सकते हैं, ठीक है। प्रायोरिटी इन्हीं की रहेगी और गारंटी या आंसर इन्हीं में से ही निकलता है मोस्ट ऑफ द टाइम, ठीक है। चलिए तो हम इनको अगर सॉल्व करें तो यहाँ पर भी दो चीज़ें हमें कॉमन दिखाई दे रही हैं, कौन सी, डिवाइड और मल्टीप्लाई। देखो दोनों की पोजीशन सेम है, डिफरेंस कहाँ आ रहा है, सिर्फ प्लस और माइनस में। तो पहले इसे ही सॉल्व कर लेते हैं। बयालीस divided by seven dash sixty four dash eleven into six, तो रिजल्ट कितना आना चाहिए, फोर आना चाहिए हमारा। सॉल्व करते हैं, six sixty four sixty six, okay. अब इसे सॉल्व करने पे रिजल्ट कितना चाहिए, फोर चाहिए। तो ऑब्वियस ही बात है ये दोनों तो ऐड कर ही नहीं सकते क्योंकि रिजल्ट जो है वो वन थर्टी से भी ऊपर चला जाएगा। तो ऑब्वियस ही बात है इनमें से एक टर्म जो होगी या तो सिक्सटी फोर वाली या सिक्सटी सिक्स वाली, दोनों में क्या आएगा, डिफरेंस रहेगा, एक माइनस वाली टर्म पक्का रहेगी। सॉल्व कैसे करना है देखिए ध्यान से। अगर मैं छः में चौंसठ जोड़ दूँ, छः में चौंसठ जोड़ देंगे कितना रिजल्ट आएगा, सत्तर। सत्तर में छियासठ कम कर दोगे कितना आएगा, फोर ही तो बनेगा। मतलब अगर इन दोनों को जोड़ दिया जाए और ये वैल्यू माइनस कर दी जाए, सत्तर में छियासठ कम करो रिजल्ट कितना आया, चार। मतलब आपका सेकंड और थर्ड प्लेस पे क्या आना चाहिए, प्लस और माइनस का साइन, क्योंकि हम इन्हें तो सॉल्व कर ही चुके थे डिवाइड और मल्टीप्लाई को, बचा कौन, प्लस और माइनस। तो यहाँ पर आंसर क्या आएगा, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट फिर से देखिए, अब पैंतालीस चौबीस का मल्टीपल है, बिल्कुल भी नहीं है। उसके बाद देखिए चौबीस और बहत्तर को अगर हम टारगेट करें, देखिए बाकी और कोई भी मल्टी, बहत्तर बीस का मल्टीपल भी नहीं है, सोचने वाली बात है, बीस बारह का भी नहीं है, बट बहत्तर चौबीस का ज़रूर है। मतलब एक बड़ा नंबर बहत्तर ऐसा दिखाई दिया जिसका जो उसका गुणांक है, मतलब चौबीस का मल्टीपल जो है वो उससे पहले बैठने के बजाय उसके बाद में बैठा हुआ है। समझ में आई बात, उसके बाद में बैठा हुआ है। तो बाद में बैठा हुआ है कहने का मतलब यहाँ पर डिवाइड हो सकता है। अब चौबीस को बहत्तर से अगर डिवाइड का साइन यहाँ पर फिल करेंगे भी सही, मैं आपको आइडिया दे रहा हूँ, बट ये चीज़ आपको मेंटली करनी है विदाउट पेन एंड पेपर।
इनका रिजल्ट कितना आ जाएगा, वन बाय थ्री। अब वन बाय थ्री आ गया, मतलब एक फ्रैक्शनल वैल्यू आई, मतलब जो है ये क्रिएट करेगी डाउट। डाउट क्या क्रिएट करेगी कि यहाँ पर हमारे पास सारी की सारी न्यूमरल वैल्यू में ही रिजल्ट आते हैं। फ्रैक्शंस में आप बहुत ही रेयर देखेंगे, डेसिमल्स में आप बहुत ही रेयर देखेंगे। ओके, तो ये वन बाय थ्री आ गया तो ये तो दिक्कत देगा, मतलब कहीं ना कहीं फ्रैक्शंस देगा, फ्रैक्शनल वैल्यू क्रिएट करेगा। तो क्यों ना हम इस वन बाय थ्री के साथ उसके साथ ऐसा नंबर लें मल्टीपल्स में जो उसे एग्जैक्टली कट हो जाए। जैसे कि हमने यहाँ पर रखा डिवाइडेड बाय का साइन, कितना आ गया एक बटा तीन। अगर मैं इस एक बटा तीन को यहाँ पर गुणा कर दूँ पैंतालीस के साथ तो ये फ्रैक्शन खत्म हो गया ना, इधर तीन है इधर पैंतालीस रखा हुआ है, इस इक्वेशन को मैंने यहाँ पर रखा। देखो इसका रिजल्ट तो कितना आ गया एक बटा तीन, तो पंद्रह तीन पैंतालीस, मतलब फ्रैक्शन खत्म, आपके पास ये चीज़ रह जाएगी, उसे सॉल्व करना। समझ में आई बात? तो मतलब कोई भी एक ऐसी वैल्यू आती है, अगर आपने डिवाइड का साइन वहां पर फिल किया और एक फ्रैक्शनल वैल्यू क्रिएट हो रही है, तो उस फ्रैक्शनल वैल्यू के साथ ऐसा नंबर मल्टीप्लाई कीजिए जो वो फ्रैक्शन को एलिमिनेट कर दे, कैंसिल आउट कर दे। ठीक है, तो ये सारे प्रीवियस ईयर में आ रखे हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल के क्वेश्चन है, ऐसा भी देखने को मिल सकता है आपको। तो हम एक काम करेंगे, हमारा यही हिट एंड ट्रायल रहेगा कि पहले प्लेस में हम फिल करेंगे मल्टीप्लाई, फिर उसके बाद करेंगे डिवाइड। यहीं पर ही फिल करके देखेंगे क्योंकि बहत्तर जो है वो चौबीस का मल्टीपल है, तो पैंतालीस गुणा चौबीस डिवाइडेड बाय बहत्तर। तो पहले दो साइंस मल्टीप्लाई और डिवाइड के आपको ए ऑप्शन में अवेलेबल हैं और किसी भी ऑप्शन में अवेलेबल नहीं थे, तो पहले तो इसे सॉल्व करके देखेंगे हम। ठीक है, चलिए सॉल्व करिए। तो इसका रिजल्ट कितना आ गया था, पैंतालीस गुना एक बटा तीन, तो इसका रिजल्ट कितना आ गया पंद्रह। तो मतलब यहाँ पर तो इक्वेशन हमारी सॉल्व हो चुकी है, पंद्रह बीस बारह सात, ये रिजल्ट रहेगा। तो हमने टारगेट किसको किया है, ए ऑप्शन को, क्योंकि यही ऑप्शन है जिसमें पहले दो साइन मल्टीप्लाई और डिवाइड के हैं। बाकी भी रिप्लेस कर दो क्योंकि और किसी भी ऑप्शन में पहले दो साइन मल्टीप्लाई डिवाइड के नहीं थे। इक्वल, उसके बाद क्या है, माइनस एंड प्लस। तो देखते हैं इससे रिजल्ट हमारा निकल के आता है कि नहीं आता। ठीक है, तो इसका रिजल्ट जो है वो पंद्रह के बराबर, देखो बीस और सात कितने हो गए, सत्ताईस। अब कई दिक्कत पता है, गलती पता है कहाँ करते हैं, ये बारह और सात उन्नीस बना देंगे, बीस में से उन्नीस कम करो एक आ गया। बहुतों को मैंने देखा है उनको डिवीजन एडिशन और सब्ट्रैक्शन भी नहीं आता है। तो आपको ध्यान से देखना है, प्लस वाली टर्म्स को इकट्ठा ले लो, माइनस वाली को इकट्ठा ले लो। तो प्लस वाली टर्म है बीस और सात, बीस और सात कितने हो गए सत्ताईस में बारह कम कर दो कितना आ गया पंद्रह। मतलब हमारा ए ऑप्शन जो है इस इक्वेशन को करेक्ट बना देगा। टोटली हिट एंड ट्रायल चलेगा यहाँ पर। ओके, बस आपको मल्टीपल ढूंढना है कहाँ पर डिवाइड का साइन फिट होना चाहिए। ठीक है, पहले डिवाइड का साइन क्रॉस चेक करो, फिर मल्टीप्लाई पे आओ। प्लस और माइनस रेयर हेल्प करेंगे आपकी, डिवाइड और मल्टीप्लाई पक्का हेल्प करते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन फिर से देखिए कि यहाँ पर सबसे बड़ा नंबर टारगेट करते हैं तो कौन सा दिखाई दे रहा है हमें, चार सौ अड़सठ। अब देखिए कि चार सौ अड़सठ अठारह का मल्टीपल है या नहीं। अब मल्टीपल कैसे बनाने हैं, स्प्लिट करके। अगर मैं अठारह का डबल करूं तो छत्तीस, मतलब अठारह को बीस से मल्टीप्लाई करूं तो तीन सौ साठ आया। अब तीन सौ साठ में क्या वैल्यू जुड़ रही है, एक सौ आठ। अठारह के टेबल पे एक सौ आठ भी आता है, अठारह को छः से मल्टीप्लाई कर दो, मतलब कि अगर मैं अठारह को छब्बीस से गुणा करूंगा तो चार सौ अड़सठ आएगा। कहने का मतलब जो दूसरा प्लेस है, सिंबल जो है वो किस किसके साथ रिप्लेस रिप्लेस होना चाहिए, डिवाइडेड बाय के साइन के साथ। अब डिवाइड बाय का साइन जो है वो तो आपको तीन ऑप्शन में दिखाई दे रहा है सेकंड प्लेस पे, पर डी ऑप्शन में देखें तो फर्स्ट प्लेस पे आपको डिवाइड का साइन दिखाई दे रहा है। अब पाँच डिवाइड फोर सिक्सटी एट, ये तो फ्रैक्शन आएगा, तो इसको डायरेक्ट एलिमिनेट करो, इसको ये मत देखो इग्नोर करके चलो अभी के लिए, फॉर टाइमिंग एलिमिनेट कर दो, ये आंसर हो ही नहीं सकता, काफ़ी दिक्कत क्रिएट करेगा। ओके, तो चलो अब बात आती है कहाँ पर हमारे पास रिमेनिंग ऑप्शंस के ऊपर। अब रिमेनिंग ऑप्शन में देखो तीन साइंस कॉमन है, देखने से ही पता चल रहा है। देखो डिवाइड <clears throat> सॉरी पहला मल्टीप्लाई, दूसरा डिवाइड और आखिरी में मल्टीप्लाई का साइन, ये तो कॉमन है। तो मतलब कि यहाँ से लेके यहाँ तक और इसके साथ हम जो है इन चीज़ों को सॉल्व करके देखते हैं अभी के लिए। तो five into four sixty eight divided by eighteen, dash यहाँ नहीं मुझे पता कौन सा साइन आएगा, डैश यहाँ नहीं मुझे पता कौन सा साइन आएगा, यहाँ नहीं पता कौन सा साइन आएगा। फोर इंटू फाइव तो फिक्स है ही है, क्योंकि लास्ट प्लेस को किससे रिप्लेस किया जा रहा है यहाँ पर मल्टीप्लाई के साथ, जो कि आपको ए बी सी तीनों में ही कॉमन दिखाई दे रहे थे। आइए अब रिजल्ट निकालते हैं। यहाँ पर पाँच गुना ये कितना आ गया छब्बीस, ओके। फिर उसके बाद सत्तर है, फिर एक सौ अस्सी भी है, पता नहीं है इनका रिजल्ट क्या आएगा। इधर क्या आ गया बीस, छब्बीस को पाँच से गुणा करो तो छः पाँच तीस, पाँच दूनी दस, एक सौ तीस आ गया ये, एक सौ तीस, सत्तर, एक सौ अस्सी और बीस। अब रह गया इनका रिजल्ट। अब यहाँ पर आपको इक्वेशन को आपस में सॉल्व करना और देखना है क्या रिजल्ट आने वाला है। क्लियरली पता चल रहा है अगर मैं एक सौ तीस में सत्तर जोड़ दूँ दो सौ, एक सौ बीस में सॉरी एक सौ अस्सी में बीस जोड़ दूँ तो भी दो सौ, मतलब यहाँ पर प्लस का साइन, यहाँ पर प्लस का साइन और बीच में क्या आएगा इक्वल टू का साइन, इक्वेशन तभी करेक्ट बनेगी ना। यहाँ प्लस इक्वल टू फिर plus, plus equal to plus, देखो कहीं आ रहा है plus equal to plus, plus equal to minus आ रहा है, प्लस माइनस इक्वल टू आ रहा है, माइनस प्लस इक्वल टू है, मतलब जो हमारा हिट एंड ट्रायल है वो तो किसी भी ऑप्शन के अंदर अवेलेबल नहीं था। तो आपको कुछ ना कुछ और क्रिएटिविटी दिखानी होगी, यहाँ पर और नंबर के साथ देखो खेलना पड़ेगा। तो क्या चीज़ें हम फॉलो कर सकते हैं, देखो एक और चीज़ का रिजल्ट बनाया जा सकता है। अगर मैं एक सौ तीस में सत्तर जोड़ दूँ दो सौ बना, दो सौ में एक सौ अस्सी कम करो तो बीस नहीं आता, मतलब कि इन दोनों में प्लस का साइन रख दूँ अगर मैं, इन दोनों के बीच में माइनस का साइन रख दूँ, जो कि किसके इक्वल बनने जा रहा है बीस के इक्वल। देखो 130 में 70 जोड़ दो, 200 में 180 कम कर दो, एक बीस ही तो आएगा। तो प्लस माइनस इक्वल टू देखो कहाँ पर है, प्लस माइनस इक्वल टू आपको पहले ही ऑप्शन में दिखाई दे रहा है, इसलिए आंसर क्या आया, option number A. Totally hit and trial लग रहा है, ठीक है। तो नो डाउट ऑप्शन के थ्रू हमें करना है, बट इसके लिए थोड़ी सी क्लियरिटी होनी चाहिए, नंबर्स के साथ खेलना आना चाहिए, बहुत ईजी लगेगा फिर क्वेश्चन। नेक्स्ट फिर से देखिए, अब यहाँ पर 512 देखना पड़ेगा कि 32 का मल्टीपल है या नहीं। 512 32 का मल्टीपल है या नहीं, बन सकता है। कैसे बन सकता है, 32 को डबल करेंगे तो 640 के करीब वैल्यू बनेगी। अब ऐसा यूनिट डिजिट देखेंगे, ऐसा मल्टीपल देखेंगे 32 को मल्टीप्लाई करने पे जिसका यूनिट प्लेस जो है वो दो आ जाए, तो वो कौन सा हो सकता है, छः ही तो हो सकता है, छः ही होगा। छः को दो से मल्टीप्लाई करो, छः दूनी बारह, यूनिट प्लेस दो आया, तो मतलब ये बत्तीस जो है वो सोलह से गुणा हो सकता है। बत्तीस जो है वो सोलह से गुणा होगा और कितना बनाएगा, पाँच सौ बारह। कैसे करेंगे, पहले बत्तीस को पंद्रह से कर दो या बत्तीस को दस से करो, तीन सौ बीस। फिर बत्तीस को पंद्रह आप पाँच से कर दो, बत्तीस को पाँच से करोगे, पाँच तीन पंद्रह, एक सौ साठ, ओके। फिर बत्तीस और जोड़ दो, डायरेक्टली देखो ये पाँच सौ बारह ही बन रहा है। तो ऐसे तोड़ तोड़ के अगर मल्टीपल बनाएंगे ना तो काफ़ी क्लियरिटी होगी आपको कि किससे वो डिवाइड होने वाला है, ओके। तो 512 को मैं सॉरी 512, हाँ 512 को अगर मैं 32 से डिवाइड करूंगा तो रिजल्ट कितना आएगा आपके पास, 16। तो ऑब्वियस सी बात है 512 32 का अगर मल्टीपल है तो पहला प्लेस डिवाइड का होना चाहिए ना। तो आपको यहाँ पर तीनों ऑप्शन में दिखाई दे रहा है एक्सेप्ट दिस। अब ये कह रहा है तीसरे ऑप्शन पे डिवाइड आना चाहिए, मतलब तीसरा सिंबल अगर डिवाइड के साथ अगर रिप्लेस करेंगे नौ बटा सौ, समझ रहे हो बात, नौ बटा सौ फ्रैक्शन जनरेट करेगा, तो इसे डायरेक्टली एलिमिनेट करो। अब आती है बात यहाँ पर, और बाकी तीनों ऑप्शन में पिछले क्वेश्चन की तरह ये तीन साइंस जो हैं वो कॉमन है। कौन कौन से, डिवाइड पहले प्लेस पे, मल्टीप्लाई दूसरे पे और आखिरी में भी मल्टीप्लाई। देखो तीनों में कॉमन है। तो हम फिक्स पैटर्न को उठाते हैं सबसे पहले 512 डिवाइडेड बाय, यहाँ पर क्या आ गया 32, फिर उसके बाद मल्टीप्लाई का साइन है नाइन हंड्रेड सिक्स, उसके बाद 25 गुना दो। अगेन देखिए यहाँ पर 512 को 32 से अगर हम डिवाइड कर दें तो कितना रिजल्ट आएगा हमारे पास यहाँ पर 16 गुना नौ हंड्रेड सिक्स, बाकी रिजल्ट यहाँ पर कितना आ गया, मल्टीप्लाई कर दीजिए 50। 16 को 9 से गुणा करेंगे तो कितना है 144। इन दोनों के बीच में साइन नहीं पता, इन दोनों के बीच में साइन नहीं पता, इन दोनों के बीच में साइन नहीं पता, तो रिजल्ट कितना आएगा यहाँ पर 50। तो ये हमारी एंड में इक्वेशन बनी। अब देखना पड़ेगा तीसरे, चौथे और पांचवें प्लेस पे कौन सा साइन रिप्लेस होना चाहिए। क्रिएटिविटी दिखा के देखते हैं। अब देखो अगर मैं 144 में 6 जोड़ दूं 150, फिर 100 कम कर दूं तो 50 आ रहा है। मतलब कि फिर से सुनना, अगर मैं इन दोनों में माइनस का साइन और इन दोनों में प्लस का रखूं प्लस वाली टर्म्स एक साथ ले लेंगे, 144 में 6 जोड़ दो, 150 में 100 कम कर दो, कितना आ गया 50। तो हम देखें क्या ये सीक्वेंस हमें दिखाई दे रहा है ए बी या सी ऑप्शन में, माइनस प्लस इक्वल टू, तो माइनस प्लस इक्वल टू देखो, माइनस प्लस इक्वल टू आपको सी ऑप्शन में ही दिखाई दे रहा है, ये हमारा आंसर हो गया। नेक्स्ट फिर से देखिए दो सौ बावन क्या चौदह का मल्टीपल है? ऑब्वियस ही बात है बनेगा, क्योंकि सभी ऑप्शन में ही देखो पहला साइन कौन रिप्लेस हो रहा है यहाँ पर, डिवाइडेड बाय का। और एक और मज़े की बात यह है, एक ऑप्शन को छोड़ के बाकी तीनों के अंदर दूसरा साइन जो है वो मल्टीप्लाई का है। तो चलो पहले डिवाइड को तो सॉल्व करो। तो 252 डिवाइडेड बाय 14, तो रिजल्ट देखते हैं कितना बनेगा। चौदह एकम चौदह, कितना रहा यहाँ पर ग्यारह रहा, चौदह आठ एक सौ बारह। मतलब इनको अगर सॉल्व करेंगे, डिवाइड करके देखेंगे तो रिजल्ट आया अठारह। अब इक्वेशन आगे लिख सकते हो आप, अठारह आठ सौ सोलह साठ। ओके, तो हमने ये इक्वेशन क्रिएट कर दी। अब आगे देखते हैं इनमें क्या हम हिट एंड ट्राई लगा सकते हैं। अब यहाँ पर अगर हम टारगेट करें, एक बार इसे एलिमिनेट करके देखते हैं, मतलब देखते हैं इससे आंसर आ सकता है या नहीं। तीसरे प्लेस पे मल्टीप्लाई का साइन है, पहले प्लेस पे तो डिवाइड, तीसरे प्लेस पे मल्टीप्लाई का साइन है, मतलब आठ और सौ के बीच में अगर हम गुणा का साइन लगाएं, आठ सौ की वैल्यू आ गई, प्लस और माइनस आप कितना कर लोगे तो भी साठ पे नहीं पहुंच पाओगे। मतलब ये काफ़ी ह्यूज वैल्यू देगा जो आपके रिजल्ट की नहीं है, तो आपका सी ऑप्शन निकला बाहर। अब बात आती है बाकी साइन ऑप्शंस के ऊपर, जिनमें सभी में ही दूसरा साइन जो है वो मल्टीप्लाई का है। मल्टीप्लाई का है तो मतलब 18 को अगर 8 से मल्टीप्लाई करेंगे, 180 में 36 कम कर दो डायरेक्टली, कितना हो गया 144, 144 100 16 60। अब इनके बीच में दोबारा से क्रिएटिविटी दिखा दो, ये पिछले क्वेश्चन की तरह बन गया। देखो 144 में 16 जोड़ दो, 160, 160 में 100 कम कर दो, 60 ही तो आ गया। मतलब इधर माइनस का साइन, इधर प्लस का साइन और इधर इक्वल टू का साइन, हिट एंड ट्रायल के थ्रू 160 बन गया। इन दोनों को जोड़ने पे माइनस कर दिया 100, तो रिजल्ट कितना आ गया 60। तो सीक्वेंस आगे क्या रहेगा, minus plus equal to, minus plus equal to, देखो कहाँ पर है, ऑप्शन नंबर बी के अंदर, तो ये आंसर हो गया। अगेन यहाँ पर एक ऑप्शन को छोड़ के बाकी सभी ऑप्शन के अंदर पहले प्लेस पे डिवाइड का साइन है। इस ऑप्शन में दूसरे प्लेस पे अगर आ रहा है तो मतलब 23 डिवाइडेड बाय 93 फ्रैक्शन जनरेट करेगा, और 93 23 का मल्टीपल भी नहीं है, इसको इग्नोर करो। तो बाकी ऑप्शन के अंदर देखिए पहला साइन जो है वो डिवाइड का है, मतलब हम इन्हें डिवाइड करके रिजल्ट लिख देंगे। तो कितना आएगा, तेईस दूना छियालीस, इक्कीस, होगी बात खत्म। मतलब चार सौ तिरासी को तेईस से अगर डिवाइड करेंगे तो रिजल्ट इक्कीस आना चाहिए। ठीक है, रिजल्ट कितना आना चाहिए, इक्कीस आना चाहिए। उसके बाद की गेम आपको खुद ही खेलनी पड़ेगी हिट एंड ट्रायल के साथ। सोलह चार पचास। ओके, तो चलो अब नंबर के साथ क्रिएटिविटी अगर दिखानी है तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पर मल्टीप्लाई तो होगा ही नहीं, बहुत ह्यूज वैल्यू क्रिएट कर देगा और किसी भी ऑप्शन में ऐसा था भी नहीं। तो किसके साथ मल्टीप्लाई करें? अब मल्टीप्लाई का साइन जो है आपको आखिरी दो प्लेसेस में से किसी एक जगह पर दिखाई दे रहा है। मल्टीप्लाई या तो सोलह और चार के बीच में आएगा, अगर इसे और इसे गो थ्रू करें, अगर इसे गो थ्रू करें तो मल्टीप्लाई का साइन पचास और चार के बीच में आ जाएगा। क्या हो सकता है? तो अगर मैं पचास और चार के बीच में मल्टीप्लाई रखता भी हूँ, कितना रिजल्ट आ गया? दो सौ। मतलब इस ऑप्शन को अगर मैं थोड़ा इग्नोर करके भी चलूँ, दो सौ आ गया यहाँ पर। अगर इन दोनों को सॉल्व कर दूंगा, पचास और चार को मल्टीप्लाई अगर लगा दूंगा यहाँ पर तो दो सौ आया। क्या ये तीनों वैल्यूज़ मिलके दो सौ बना सकते हैं रिजल्ट, प्लस या माइनस करके? बिल्कुल भी नहीं बना सकती। तो आप बी ऑप्शन को भी एलिमिनेट करो। तो यहाँ से क्लियरिटी एक ये मिली हमें कि हमारा लास्ट प्लेस पे मल्टीप्लाई नहीं आएगा, सेकंड लास्ट प्लेस पे आएगा, क्योंकि बाकी दो ही ऑप्शन बचे। सेकंड लास्ट प्लेस में मल्टीप्लाई आएगा, तो इनका रिजल्ट यहाँ पर कितना आ गया? चौंसठ। चलो एक फिलअप तो इग्नोर हुआ, इक्कीस, नाइन्टी थ्री, चौंसठ, पचास, ये चीज़ होगी यहाँ पर। उसके बाद देखिए और क्या किया जा सकता है। अब देखो इनका यूनिट डिजिट चार बन रहा है, इधर भी चार है तो पचास आ सकता है। कैसे? अगर मैं इन दोनों को ऐड कर दूं, तिरानवे में नाइन्टी थ्री में इक्कीस जोड़ दें, नौ और दो ग्यारह, कितना हो गया? एक सौ चौदह। एक सौ चौदह में चौंसठ कम करो तो पचास ही तो होता है। मतलब इन दोनों को जोड़ दो, ये वैल्यू माइनस कर दो, equal to fifty, direct result निकलेगा। तो plus minus equal to, plus minus equal to, sorry plus minus, हाँ मल्टीप्लाई तो हो ही चुका था। तो ये आंसर रहेगा हमारा ऑप्शन नंबर डी के अंदर। आप डायरेक्टली भी क्रॉस चेक कर सकते हैं। सेकंड लास्ट प्लेस में मल्टीप्लाई हमने पहले सॉल्व कर लिया था, ठीक है, तो हम ये वाला इग्नोर करके चलेंगे अभी के लिए, यहाँ पर भी नहीं देखा। इन शॉर्ट पहले प्लस आना चाहिए फिर माइनस आना चाहिए, आपको डी ऑप्शन में दिखाई दे रहा था। नेक्स्ट, अब क्या देखा जा सकता है यहाँ पर? चालीस बीस का मल्टीपल है, मतलब तीसरा साइन जो है वो डिवाइड से रिप्लेस होना चाहिए, बट यहाँ पर किसी भी ऑप्शन के अंदर तीसरे प्लेस पे डिवाइड है ही नहीं। कहाँ पर आ रहा है? चौथे प्लेस पे। देखो चौथे प्लेस पे अगर डिवाइड आएगा मतलब बीस और चार में आ जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। चार बीस जो है वो चार का मल्टीपल है, तो इक्वेशन बनेगी हमारी पच्चीस blank seven blank forty blank बीस और चार में अगर डिवाइड आ भी जाता है तो रिजल्ट कितना आ जाएगा? पाँच ब्लैंक दो सौ दस। इतनी समझ में आ गई बात। अब आगे देखो, हमें कहीं ना कहीं रिजल्ट हमारा जो है, अब अगर आखिरी साइन को अगर मैं रिप्लेस करूँ, अभी मैं पिछली बात काटूंगा, डायरेक्टली सडनली मुझे क्या दिखाई दिया, मल्टीप्लाई का साइन आखिरी में। 210 को 5 से मल्टीप्लाई करेंगे तो हज़ार से भी ऊपर की वैल्यू चली गई। क्या ये तीनों वैल्यूज़ हज़ार बना सकती हैं? अगर मल्टीप्लाई ये वाला और ये वाला ऑप्शन मैं पकड़ता भी हूँ, देखो इग्नोर ऐसे ही करना ना एग्जाम में आपको ऑप्शन को। मल्टीप्लाई अगर मैं साइन पकड़ता भी हूँ और कहीं भी मल्टीप्लाई है नहीं, डिवाइड हम यूज़ कर चुके हैं, तो 210 को 5 से मल्टीप्लाई करो, हज़ार से वैल्यू ऊपर ही जाएगी। क्या प्लस और माइनस सिर्फ हज़ार से ऊपर वैल्यू बना देंगी ये तीनों? बिल्कुल भी नहीं। तो आप इन दोनों ऑप्शन को भी इग्नोर करके चल सकते हो। इन शॉर्ट हमारे पास इन दोनों ऑप्शन को अगर गो थ्रू करें तो पहले प्लेस में मल्टीप्लाई आ रहा है, मतलब 2507 तो पक्का गुना होंगे ही होंगे। 25 को 7 से गुणा करो तो कितना आ जाएगा, 175। तो इन दोनों की जगह मैं यहाँ पर क्या लिख रहा हूँ, 175, 175। बाकी वैल्यूज़ रही है, क्रिएटिविटी दिखानी पड़ेगी। क्या क्रिएटिविटी लगेगी? अगर मैं 175 में 40 जोड़ दूँ, 215, 215 में 5 कम कर दूँ तो 210, मतलब यहाँ प्लस का साइन, यहाँ माइनस का साइन, जो कि किसके इक्वल होगा, 210 के। तो 215 में 5 कम कर दो, 210 आ रहा है। गॉट इट? 215 में 5 कम कर दिया, 200 आया। प्लस माइनस और इक्वल टू, प्लस माइनस और इक्वल टू। डिवाइड इनिशियली हमने सोल्व कर लिया था तो उसको देखो मत, जिन्हें आप यूज़ करके इक्वेशन सॉल्व कर देते हो ना उसको इग्नोर करके ही चलना, क्योंकि एग्जाम में जाके दिक्कत देगा आपको। फिर हिट एंड ट्रायल कहाँ से रहा, रहा फिर हमारा। तो इन चीज़ों का ध्यान रखना है, छोटी छोटी बातों का। नेक्स्ट देखिए, अब 216 6 का मल्टीपल है, ऑब्वियस ही बात है, तो पहले ऑप्शन में और दूसरे ऑप्शन में हमें आप हमें क्या दिखाई दे रहा है, पहले प्लेस पे डिवाइड का साइन। और दूसरी चीज़ देखें, तीसरे प्लेस पे भी डिवाइड है, 1 2 3, तो आठ बटा चौंसठ आया, आठ बटा चौंसठ आया तो फ्रैक्शन जनरेट करेगा, और इस डिवाइड के साथ में कहीं भी मल्टीप्लाई भी नहीं है, फ्रैक्शन में ही आंसर आएगा। यहाँ पर बात अगर हम करें चौंसठ बटा अड़तालीस, चौंसठ बटा अड़तालीस, तो चौंसठ अड़तालीस का मल्टीपल नहीं है और इस डिवाइड के साथ मल्टीप्लाई भी नहीं है जो उस फ्रैक्शनल वैल्यू को कंपनसेट कर दे। तो हम एक काम करेंगे, इसे और इसे इग्नोर करके चलेंगे, बात आएगी बस यहाँ पर। और इन दोनों में एक और चीज़ कॉमन है, मल्टीप्लाई का साइन तीसरे प्लेस पे बैठा है। चलो सॉल्व करके देखते हैं। तो पहले तो हम देखेंगे 216 डिवाइडेड बाय 6, फिर उसके बाद ब्लैंक, तीसरे प्लेस में मल्टी मल्टीप्लाई का साइन है चौंसठ, फिर ब्लैंक, ये रिजल्ट कितना आना चाहिए, 500 आना चाहिए। तो इसका रिजल्ट कितना आ गया, 36। इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दो, कर सकते हैं क्योंकि बीच में प्लस या माइनस का साइन आएगा तो इस डिवाइड का इसके ऊपर कोई इंपैक्ट नहीं पड़ने वाला। तो आठ चौके बत्तीस, कैरी फॉरवर्ड कितना रहा तीन, आठ चौके अड़तालीस और पाँच सौ बारह, आठ का क्यूब ही हो रहा है आफ्टर ऑल। ब्लैंक अड़तालीस is equal to five hundred, equal to का साइन हमें ऑलरेडी अवेलेबल था। चलो इसे ये सॉल्व करके देखते हैं। तो ऑब्वियस ही बात है, 512 में 36 अगर जोड़ूं 548, रिजल्ट 500 बनाना ना, उसकी तरफ फोकस करो। ये हो गया 548, इसमें 48 कम कर दो, मतलब इधर प्लस का साइन और इधर माइनस का साइन। तो प्लस और माइनस देखो कहाँ आ रहा है, ठीक है, मल्टीप्लाई और डिवाइड हमने कर लिया था। सीक्वेंस देखो प्लस और माइनस का, पहले प्लस फिर माइनस, बी ऑप्शन आपका final answer. Again sign replace करते हैं। हम्म, साठ दो का मल्टीपल है, मतलब पहला प्लेस जो है वो रिप्लेस होगा किसके साथ, डिवाइड के साथ। बी के अलावा सभी में है। दूसरे ऑप्शन में भी है, देखो दो बटा तीन आ गया, ये फ्रैक्शन को कैंसिल भी कर रहा है, तो अभी के लिए मैं इसे एलिमिनेट नहीं करूंगा, इग्नोर करूंगा, ये मेरा आंसर हो सकता है। बट मेजोरिटी में हमें तीन ऑप्शन में डिवाइड का साइन दे, दिखाई दे रहा है, तो हम इसे पहले सॉल्व करके देख ही लेते हैं। साठ डिवाइडेड बाय टू, तीस आ गया, तो मैं रिजल्ट लिख रहा हूँ। मैं किसी भी ऑप्शन में डिवाइड का साइन नहीं देखूंगा क्योंकि मैं उसे यूज़ करके उसे सॉल्व कर चुका हूँ। डिवाइड हटा दो यहाँ से। बाकी साइन का सीक्वेंस देखें क्या आ रहा है रिजल्ट यहाँ पर। बाकी इक्वेशन क्या है, तीन छः पाँच तरतालीस, फोर्टी थ्री। चलो बात करते हैं आगे। अब क्या क्रिएटिविटी लगा सकते हो, मल्टीप्लाई के अगर हम फोकस करें, मल्टीप्लाई का साइन इधर दूसरे प्लेस पे है, बाकी दोनों में तीसरे प्लेस पे है। दूसरे प्लेस पे मतलब इधर, क्योंकि पहले प्लेस डिवाइड का है, हम उसे सॉल्व कर चुके हैं। इधर अगर हम मल्टीप्लाई का साइन रखते हैं तो ये आ गया नब्बे। अगर ये नब्बे आ गया तो या प्लस या माइनस होके हमारे पास रिजल्ट दे सकते हैं तरतालीस का? बिल्कुल भी नहीं, दूर दूर तक नहीं देंगे। कितना कम कर दोगे वैल्यूज़ को, प्लस भी यूज़ होगा माइनस भी यूज़ होगा। अब यहाँ पर इक्वल टू का साइन भी मैटर कर रहा है कि यहाँ पर इक्वल टू दिखाई दे रहा है, देखो सेकंड लास्ट प्लेस पे, ध्यान से देखिए। अब इक्वल टू का साइन तो दिखाई दे रहा है, साथ में लास्ट वाला साइन माइनस का है, तो इधर अगर हम माइनस लगाएंगे तो वैल्यू तो नेगेटिव में चली जाएगी, वैल्यू जो है वो नेगेटिव आएगी ना। तरतालीस, पाँच माइनस तरतालीस कितना हुआ, माइनस में थर्टी एट हुआ। तो एक काम करते हैं, हम इक्वल टू यहाँ ना सोच के अभी के लिए for time being last place पे ही सोच के चलते हैं कि लास्ट में ही इक्वल टू लगा हुआ है। तीसरे प्लेस पे भी मल्टीप्लाई आ रहा है, मतलब इन दोनों के बीच में भी मल्टीप्लाई देखने को मिल रहा है हमें। बन सकता है आंसर, कैसे बन सकता है ध्यान दीजिए। अगर ये रिजल्ट आ जाता है अठारह, अगर मैं तीसरे प्लेस में मल्टीप्लाई यूज़ करता हूँ, मतलब मैं इन दोनों को टारगेट करके चल रहा हूँ, दोनों में प्लस का साइन भी कॉमन है, दूसरे प्लेस पे आ रहा है मतलब यहाँ पर, तो तीस और अठारह कितने हो गए, अड़तालीस में पाँच कम कर दो कितना हो गया, तरतालीस। तो ये हमारा डी ऑप्शन फाइनल रिजल्ट देगा। हिट एंड ट्रायल है, टोटली स्मार्टली प्ले करना है। अगर ऑप्शंस इग्नोर करना चाहते हो this is the best approach, इसके अलावा कोई ऑल्टरनेट नहीं है। फिर एक ही ऑप्शन रह जाता है, ऑप्शंस पिक करो, साइंस का सीक्वेंस फिट करो, देखो किससे इक्वेशन करेक्ट बनती है। तो थोड़ा स्मार्टली प्ले करना होगा। तो आई थिंक आपको क्लियर हो चुका होगा ये वाला क्वेश्चन कैसे सॉल्व हुआ है। अगर हल्का सा भी डाउट आए ना, रिवाइंड करके ज़रूर देखना, सारी पिक्चर क्लियर हो गई कि मैंने साइन को रिप्लेस किस तरह से किया।
नेक्स्ट देखिए फिर से 130 24 का मल्टीपल तो है नहीं, 221 17 का हो सकता है, 221 जो है वो 17 का मल्टीपल हो सकता है। कैसे? अब 17 को 10 से गुणा करें तो 170, 170 में कितना जुड़ रहा है? इक्यावन, तो 17 का तीन गुना इक्यावन ही तो होता है, मतलब 17 को 13 से मल्टीप्लाई करो 221 आएगा ही आएगा। पहले ऑप्शन में हमारे पास डिवाइड नहीं है, मल्टीप्लाई आ रहा है फर्स्ट प्लेस पे, दूसरे प्लेस पे डिवाइड आ रहा है सत्रह बटे बारह, फ्रैक्शन जनरेट करेगा, इसे एलिमिनेट करो, इग्नोर करो, that's up to you. Ignore करना मतलब 90% केसेस में वो एलिमिनेट ही हो रहा है। बाकी ऑप्शन में देखिए दूसरा साइन मल्टीप्लाई, दूसरा साइन मल्टीप्लाई, इधर माइनस का है, कॉमन नहीं है तो हम इसे यूज़ नहीं करेंगे। चलो आ जाइए यहाँ पर, इसे सॉल्व करने लगाऊँ, डिवाइड का साइन जो है वो कैंसिल करो, बाकियों की बात करेंगे हम। तो कितना कहा था मैंने? तेरह, बारह, एक सौ तीस, चौबीस, पचास। चलिए निकालते हैं रिजल्ट फिर। अब सी बी डी, बी और डी में सेकंड लास्ट प्लेस पे इक्वल टू आ रहा है और प्लस भी आ रहा है, दो चीज़ें कॉमन है। सी ऑप्शन के अंदर प्लस और इक्वल टू जो है वो रिप्लेस हो रहे हैं। क्या चीज़ें कर सकते हो यहाँ पर, जहाँ पर मेजोरिटी लग रही है ना, पहले अगर हम वो ऑप्शन को टारगेट करें तो अगर ये प्लस हो रहे हैं, इधर इक्वल टू का साइन, मैं इन दोनों की बात कर रहा हूँ, ये कितना आ गया रिजल्ट? 74 देंगे तो इन तीनों से 74 बनना चाहिए। इन तीनों से क्या बनना चाहिए? 74 बनना चाहिए। कैसे बनाया जा सकता है? अगर मैं 13 को 12 से गुणा कर दूं, ये वाला ऑप्शन चूज़ करें, ये तो नहीं चूज़ करेंगे क्योंकि 130 को 12 से गुणा करेंगे कितनी वैल्यू पहुंच जाएगी? 1560 के करीब, ठीक है। तो ये ऑप्शन तो इग्नोर ही करके चलना। दूसरे प्लेस में मल्टीप्लाई आ रहा है, मतलब ये दोनों गुना हो रहे हैं। ये हो गया कितना? एक सौ छप्पन, एक सौ छप्पन। अगर इन दोनों में गुणा का साइन, मल्टीप्लाई का साइन लगाते हैं, एक सौ छप्पन हुआ। एक सौ छप्पन में मैं अगर 130 कम करूं, कहीं भी हम पहुंच नहीं पाएंगे 74 तक। मतलब सेकंड लास्ट प्लेस जो है वो कभी भी सेटिस्फाई नहीं करेगा इस चीज़ को, ठीक है। तो आपका ये ऑप्शन तो एलिमिनेट हो रहा है, बात रह जाती है ले दे के सी ऑप्शन के ऊपर। फिर से देखो, अगर मैं डिवाइड का साइन तो कर दिया हमने सॉल्व, फिर आया मल्टीप्लाई का साइन, ये हो गया एक सौ छप्पन। एक सौ छप्पन में एक सौ या एक सौ छप्पन में चौबीस जोड़ दो, कितना हुआ रिजल्ट? एक सौ अस्सी। एक सौ अस्सी में तीस कम करो, बन गया पचास, ठीक है। अब देखो कैसे मैंने किया यहाँ पर, हमारे पास ये चीज़ इग्नोर करते हैं, ये तो चीज़ पता होगी ना कि मैंने डी ऑप्शन को क्यों नहीं टारगेट किया, क्योंकि अगर यहाँ पर मल्टीप्लाई हम यूज़ करते तो पंद्रह सौ से भी ऊपर की वैल्यू जाती। ये रिजल्ट कहीं ना कहीं हमें सेवेंटी फोर इक्वल बनानी बना ही रही थी, सी ऑप्शन ही बचा बाकी। तो तेरह मल्टीप्लाई बारह माइनस एक सौ तीस प्लस चौबीस इक्वल टू पचास, देखेंगे रिजल्ट आता ही नहीं। इन दोनों को सॉल्व किया, कितना हुआ? एक सौ छप्पन में एक सौ तीस कम करेंगे, फिर चौबीस जोड़ देंगे, देखते हैं रिजल्ट पचास बनता है या नहीं। एक सौ छप्पन और चौबीस कितने हो गए? एक सौ अस्सी में एक सौ तीस कम करो पचास आ गया। तो correct answer is option number C.
चलो ये तो थी पहली टाइप जिसमें हमने क्या डिस्कस किया है, सारे का सारा साइन रिप्लेस, सी सीक्वेंस में साइन को किस तरह से रिप्लेस करें कि इक्वेशन करेक्ट बन गए। तो ये इंटरचेंज वाली चीज़ें आ गई, ये भी बहुत बार पूछा गया है। ये पहले हम देखेंगे सिंबल्स के साथ, फिर नंबर्स के साथ, फिर ऐसे क्वेश्चन भी हैं जिसमें नंबर और सिंबल दोनों ही रिप्लेस हो रहे हैं। तो चलो बात करते हैं यहाँ पर, तो कौन से ऐसे दो साइंस आपस में रिप्लेस करें कि हमारी इक्वेशन जो है वो करेक्ट बन के आए। ऑप्शन के थ्रू ही करना होगा, बाकी हिट एंड ट्रायल भी अप्लाई कर सकते हैं। ध्यान से देखिएगा, डिवाइड बाय का जो साइन है उसे आप अगर इग्नोर करके चलेंगे तो बेहतर ही होगा, क्योंकि डिवाइड का साइन अगर यहाँ पर है चार बटा दो मल्टीपल है, अगर ना होता तो ऑब्वियस ही बात है हम डिवाइड को ही यूज़ करके उसे रिप्लेस करके देखते। तो चलो बाय चांस अगर डिवाइड और माइनस रिप्लेस होते भी हैं, डिवाइड यहाँ पर आ गया, माइनस इधर चला गया, ये मेंटली करना है। बारह बटा आठ, तीन बटा दो हो गया, तीन बटा दो में चार ऐड होगा, दिक्कत देगा, इग्नोर करके चलो। अब माइनस और डिवाइड को तो सोचो ही मत कि वो रिप्लेस होंगे। डिवाइड और मल्टीप्लाई रिप्लेस हो सकते हैं। मैं पहले सी और डी को क्यों टारगेट कर रहा हूँ, क्योंकि मैंने क्या कहा था, ऑप्शन के थ्रू हम क्वेश्चंस कर रहे हैं, अगर ऑप्शंस इग्नोर भी करने हैं तो मोस्टली हम ये देखेंगे कहीं हमारा सी और डी ऑप्शन तो नहीं है आंसर में। मल्टीप्लाई और डिवाइड अगर हम सॉल्व करके देखें, अगर इधर डिवाइड का साइन आया, इधर मल्टीप्लाई आया, इधर मल्टीप्लाई और इधर डिवाइड, तो आठ आठ, ये वैल्यू एक बन जाएगी। ये वैल्यू कितनी बन जाएगी, वन के इक्वलेंट आएगी। देख लो चाहे, इधर डिवाइड आया एक बटा चार, चार से चार कैंसिल, एक आ गई ना वैल्यू, तो बारह माइनस आठ प्लस एक कभी भी आपको चार नहीं देगा रिजल्ट, तो आपका ये ऑप्शन भी बाहर निकल रहा है। बात रहती है सिर्फ इन दोनों के ऊपर, पहले दो को टारगेट करते हैं। माइनस और मल्टीप्लाई अगर हम रिप्लेस कर दें, माइनस और मल्टीप्लाई, अगर मल्टीप्लाई यहाँ पर आया, बारह को आठ से गुणा करो, छियानवे, नाइन्टी सिक्स, ये तो दो ही रहेगा, तो कहाँ पहुँच पाओगे आप फोर पे? आपकी वैल्यू तो यहाँ पर नाइन्टी से ऊपर आ रही है, ठीक है। सिंगल डिजिट नंबर कितना रिजल्ट दे देंगे आपको, फिर भी चार तक नहीं पहुंचोगे। तो अल्टीमेटली मुझे यहाँ पर लग रहा है कि आंसर जो है वो बी ऑप्शन होना चाहिए। <clears throat> चलो बी ऑप्शन को टारगेट करते हैं। अगर मल्टीप्लाई और प्लस का साइन रिप्लेस करते हैं, मल्टीप्लाई इधर आ गया, प्लस इधर आ गया, तो अगर मल्टीप्लाई इधर आया, बन सकती है बात। देखो ट्राई करके देखते हैं, बारह माइनस आठ, मल्टीप्लाई और प्लस को हम रिप्लेस कर रहे हैं, चार डिवाइडेड बाय दो प्लस आठ। पहले इसे सॉल्व करो, बारह माइनस बटा दो लगा दूँ तो कितना रिजल्ट आ जाएगा, सोलह। मैंने इसे एक ही स्टेप में सॉल्व कर लिया, ठीक है, बत्तीस बटा दो कर दिया, सोलह आ गया रिजल्ट, प्लस आठ, <clears throat> बारह और आठ बीस माइनस सोलह चार आ गया, तो आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी।
धीरे धीरे आगे बढ़ते हैं, फिर देखते हैं फिर से आगे देखें यहाँ पर क्या है, एक सौ छप्पन बड़ा नंबर टारगेट करेंगे, उसके बाद क्या है तेरह। अगर मैं डिवाइड का साइन नहीं रिप्लेस करूंगा ना तो फ्रैक्शनल वैल्यू आएगी, क्यों, अठारह बटा पाँच एक फ्रैक्शन ही तो होता है, तो माइनस और डिवाइड रिप्लेस कर दो, खत्म क्वेश्चन, ये आपका आंसर होगा। माइनस की जगह मुझे डिवाइड दिखना चाहिए क्योंकि एक सौ छप्पन जो है वो तेरह का मल्टीपल है। मोर ओवर डिवाइड तो पक्का रिप्लेस होगा क्योंकि अठारह बटा पाँच एक फ्रैक्शन आ रहा है, तो डिवाइड तो पक्का रिप्लेस होकर कहीं जाएगा। ए ऑप्शन तो रहने ही दो, प्लस की जगह जाएगा या माइनस की जगह या डिवाइड। कोशिश करो यहाँ पर आए, माइनस के साथ रिप्लेस हो क्योंकि एक सौ छप्पन तेरह का मल्टीपल है, तेरह गुना बारह एक सौ छप्पन, टेबल्स भी आने चाहिए। तो इन दोनों को रिप्लेस करके देखते हैं, मतलब मैं प्रायोरिटी यहाँ पर दे रहा हूँ बी ऑप्शन को, बाकी देखेंगे इन दोनों के ऊपर। पहले प्रायोरिटी ये दे रहा हूँ क्योंकि पॉजिटिव वाइब्स आपको एग्जाम में खुद ही आ जाएंगी, यार यही आंसर हो सकता है और तो हो ही नहीं सकता। एक सौ छप्पन डिवाइडेड बाय तेरह प्लस नौ गुणा अठारह माइनस पाँच। चलो सॉल्व करके देखते हैं। इधर आ गया बारह प्लस, इसे भी अलग से सॉल्व कर लो क्योंकि बीच में प्लस का साइन आ रहा है, इसका इसके ऊपर कोई इंपैक्ट नहीं पड़ेगा। अठारह को नौ से करो तो कितना आ गया, एक सौ बासठ माइनस पाँच। एक सौ बासठ और बारह कितने हो गए, वन सेवेंटी फोर में पाँच कम कर दो, one sixty nine. Correct answer is option number B. देखा, अगेन यहाँ पर आते हैं, पैंतालीस नौ का मल्टीपल है तो इधर डिवाइड आना चाहिए। देखो डिवाइड और मल्टीप्लाई वाला भी है हमारे पास ऑप्शन, करके देखते हैं, चलो करके देखते हैं इसे सॉल्व। इक्कीस प्लस पाँच माइनस पैंतालीस डिवाइड नौ गुणा तीन, रिजल्ट देखें ग्यारह आता है या नहीं। इक्कीस प्लस पाँच ये कितना हो गया, नौ बटे में आ गया, तो ये मैं डायरेक्टली सॉल्व कर रहा हूँ, पंद्रह आएगा, बटा नौ आ गया, नौ पाँच पैंतालीस, पाँच गुना तीन कितना आ गया पंद्रह। इक्कीस और पाँच, एग्जाम में भी ऐसे ही सॉल्व करना है आपको। इक्कीस और पाँच छब्बीस में पंद्रह कम कर दो ग्यारह, रिजल्ट इस हमारा करेक्ट बना। ऑप्शन नंबर सी में अगर हम डिवाइड मल्टीप्लाई को रिप्लेस करेंगे तो जाके क्वेश्चन सही आएगा। चलिए यहाँ पर आइए, सत्तर पैंतीस का मल्टीपल है तो इग्नोर करके चलो कि डिवाइड का साइन जो है वो रिप्लेस करे, ए ऑप्शन के अलावा और कहीं था भी नहीं। ओके, तो और किसे रिप्लेस किया जा सकता है, प्लस और मल्टीप्लाई को रिप्लेस करके देखें। अभी वर्बली अगर हम सोचें, अगर इधर मल्टीप्लाई आ गया प्लस इधर चला गया, उनचास और छब्बीस अगर मल्टीप्लाई होंगे, मैं कहता हूँ इधर पचास है, ज़्यादा दूर भी नहीं जाते हैं, हज़ार से भी ऊपर वैल्यू चलेगी, बाद में क्या रह जाएंगे प्लस माइनस, फिर भी बयालीस दूर दूर तक नहीं आएगा। तो मल्टीप्लाई को तो रिप्लेस इधर वाले ऑप्शन में करो ही मत, हम सी ऑप्शन को इग्नोर करके चलेंगे, ए ऑप्शन को भी इग्नोर करके चलेंगे अभी के लिए for time being. B option को अगर हम टारगेट करें, मल्टीप्लाई और माइनस, अगर इधर मल्टीप्लाई आ जाता है, पैंतालीस को पचास से गुणा करो, दो हज़ार से भी ऊपर वैल्यू, इसको भी इग्नोर करके चलो, रह क्या गया, ले देखे हमारे पास डी ऑप्शन आंसर। चलो सॉल्व करके देखते हैं, प्लस और माइनस रिप्लेस होंगे, पैंतालीस प्लस उनचास माइनस छब्बीस गुना, इसे डायरेक्ट सॉल्व कर दूं, सत्तर, क्योंकि ये तो रिप्लेस नहीं हो रहा ना, सत्तर बटा पैंतीस कितना हो गया दो, पैंतालीस प्लस उनचास माइनस फिफ्टी टू। तो चलो देखते हैं इसमें क्या रिजल्ट आ रहा है। पैंतालीस और उनचास कितना हो गया, नाइन्टी फोर। नाइन्टी फोर में फिफ्टी टू कम करो, नाइन्टी फोर फिफ्टी टू कम करो, बयालीस हमारा result. Correct answer is option number D. <clears throat> Again यहाँ पर देखिए किसको रिप्लेस किया जा सकता है। यहाँ पर नौ छः का मल्टीपल नहीं है, बट दोनों का एक कॉमन मल्टीपल है तीन, दोनों का कॉमन मल्टीपल है तीन, तो इधर अगर डिवाइड में टू आ जाता है, जैसे नौ बटा छः है, कितना आ गया तीन बटा दो। फ्रैक्शन को इग्नोर करने के लिए साथ में मल्टीप्लाई पंद्रह है तो भी ये एग्जैक्ट डिवाइड नहीं होगा। तो या तो डिवाइड का साइन कहीं और रिप्लेस होके जाएगा या तो मल्टीप्लाई का साइन कहीं और रिप्लेस होके जाएगा। कहाँ क्रिएट कर सकते हैं, चलो ऑप्शन के थ्रू देखते हैं। अगर मैं प्लस और डिवाइड को रिप्लेस कर दूँ, प्लस और डिवाइड को रिप्लेस कर दूँ, प्लस इधर डिवाइड उधर, तो भी फ्रैक्शन बन रहा है, इसको इग्नोर करके चलो। दूसरा ऑप्शन मल्टीप्लाई और माइनस को इग्नोर रिप्लेस करके देखते हैं, इंटरचेंज। मल्टीप्लाई और माइनस अगर रिप्लेस होंगे तो ये वैल्यू कितनी बन जाएगी, डेढ़ सौ। डेढ़ सौ में ये छोटी छोटी वैल्यूज़ आठ का रिजल्ट कहाँ से दे देंगी, आपका बी ऑप्शन भी एलिमिनेट हो गया। तीसरे ऑप्शन में आते हैं प्लस एंड मल्टीप्लाई। प्लस और मल्टीप्लाई अगर आपस में रिप्लेस होंगे, इधर प्लस आ गया और इधर मल्टीप्लाई का साइन, हिट एंड ट्राई लगा के देख रहे हैं। और ये देखो नौ बटा छः हमने करके देखा था, तीन बटा दो गुना आठ, ये देखो दो चौके आठ, ये रिप्लेस हो सकता है, मतलब हम कहीं ना कहीं दे सकते हैं, सी ऑप्शन हमारा वैलिड हो सकता है। एक बार हम चलो लगे हाथ सारे तो देख ही रहे हैं, डी ऑप्शन को भी पिक करके देखते हैं। माइनस और डिवाइड अगर रिप्लेस करते हैं, इधर माइनस इधर डिवाइड, दस बटा पंद्रह, ये भी हो सकता है। या तो आंसर सी होगा या तो डी होगा, या तो आंसर सी होगा डी होगा, क्योंकि जो भी फ्रैक्शन जनरेट हो रहा है उसके साथ कंपनसेट हो रहा है, साथ में मल्टीप्लाई साइन लगा के वो फ्रैक्शन कंपनसेट हो जाएगा। <clears throat> चलो सी या डी में से कोई भी चूज कर लो, पहले सी कर लें, वो नहीं तो ये होगा फिर। तो दस माइनस पंद्रह मल्टीप्लाई और प्लस, प्लस नौ डिवाइडेड बाई छः मल्टीप्लाई बाई एट, इसे सॉल्व करते हैं। दस माइनस पंद्रह प्लस ये कितना आ गया तीन बटा दो गुना आठ, रिजल्ट कितना आया चार। अब दस माइनस पंद्रह प्लस बारह, बारह और दस कितने हो गए बाईस, बाईस में पंद्रह कम करो सात आना चाहिए, बट रिजल्ट आठ आ रहा है, तो हमारा सी ऑप्शन तो बाहर निकला, रह क्या गया डी ऑप्शन। क्रॉस चेक करने के लिए या सेटिस्फेक्शन सेटिस्फाई करवाने के लिए आप इसे इंप्लीमेंट कर दो। इन दो साइन को आपस में रिप्लेस करते हैं, माइनस और डिवाइड को, तो क्या रिजल्ट बनेगा टेन डिवाइडेड बाय फिफ्टीन, उसके बाद मल्टीप्लाई नाइन माइनस सिक्स, फिर क्या है प्लस एट। चलिए इसे सॉल्व करते हैं। ये कितना आ गया दो बटा तीन गुना नौ माइनस छः प्लस आठ।
तो ये छः है वैल्यू, देखो तीन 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 नौ, ये छः माइनस छः कितना हो गया ज़ीरो, ये दोनों वैल्यूज़ कैंसिल हो गई, रिजल्ट कितना आया आठ। <clears throat> इसलिए करेक्ट आंसर क्या रहेगा, option number D. Next again देखिए, अब यहाँ पर क्वेश्चन ध्यान से समझने वाला है। इस इक्वेशन को जब भी इंटरचेंज में नंबर्स आ जाए ना, तो बस आपको एक टास्क का करना है, हल्का सा क्लू लेना है कि आपको नंबर्स को रिप्लेस करना है आपस में, इंटरचेंज करना है या डिजिट्स अंक लिखे हुए हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ज़रूर क्वेश्चन में पढ़ के चलिएगा। Which two digits need to be interchange, कौन से ऐसे दो अंकों को आपस में बदलने की ज़रूरत है कि इक्वेशन जो है वो बैलेंस हो जाए। ओके, अब अंक रिप्लेस करने हैं, डिजिट रिप्लेस करने हैं। जैसे आ गया सात और आठ, इंटरचेंज का मतलब पता क्या होगा? अब कईयों को कंफ्यूजन ये होती है, अगर हमें सात और आठ रिप्लेस करना है तो ये सात और आठ तो रिप्लेस हो जाएंगे, क्या ये वाला आठ भी सात के साथ रिप्लेस होगा या ये आठ और सात भी रिप्लेस होंगे आपस में? बिल्कुल होंगे। अगर सात और आठ रिप्लेस हो रहे हैं तो इस आठ की जगह सात आ जाएगा, इस आठ की जगह सात आ जाएगा, इस सात की जगह आठ आ जाएगा। समझ में आई बात? तो ये चीज़ें हो सकती हैं। ओके, तो चलो अगर हम मान लो करके भी देखते हैं कि अगर हम पहला ऑप्शन उठाते हैं सात और आठ में अगर रिप्लेस कर भी दूं तो इधर क्या वैल्यू बनेगी एट्टी फाइव, इधर क्या बनेगी सेवनटीन। तो ध्यान देने वाली बात यह है एट्टी फाइव सेवनटीन का मल्टीपल है, आंसर हो सकता है, बट काफ़ी जगह पर हमें सात और आठ रिप्लेस करना पड़ेगा। कोशिश करो, अब ये आंसर हो सकता है, इसे होल्ड पे रखते हैं, बाकी ऑप्शंस को देखते हैं, कोई आंसर हो भी सकता है नहीं। एक और पाँच अगर रिप्लेस कर दें, अगर इधर एक आ गया और इधर पाँच आ गया, क्या इकहत्तर फिफ्टी एट का मल्टीपल बनेगा? दूर दूर तक नहीं बनेगा, क्योंकि इकहत्तर जो है वो तो एक प्राइम नंबर है, इतना बड़ा फ्रैक्शन क्रिएट करेगा जो कि काफ़ी हेक्टिक बना देगा पूरी इक्वेशन को, तो ये तो इग्नोर होगा हमारा ऑप्शन। पाँच और दो अगर हम रिप्लेस कर दें, पाँच और दो अगर हम रिप्लेस करें तो ये हो गया बहत्तर, बहत्तर जो है अठारह का मल्टीपल भी है, आंसर तो ये भी हो सकता है। ठीक है, पाँच और दो अगर रिप्लेस करें तो इधर हो गया इक्कीस, इधर हो गया एट्टी फाइव, ये आंसर हो सकता है, ये भी आंसर हो सकता है, इसे हम होल्ड पे रखेंगे। आठ और दो अगर रिप्लेस करके देखें, पचहत्तर, इधर आ गया दो, क्या पचहत्तर बारह का मल्टीपल है? बिल्कुल भी नहीं है, तो इसे भी इग्नोर कर चलो। अब या तो ये आंसर है या तो ये आंसर है। ओके, कैसे पता चलेगा? अब जिसमें लीस्ट चेंजेस हो रही हो ना उसे उठा लो, पाँच और दो इसको पिक करो पहले, सात और आठ को रिप्लेस करने पड़ोगे ना कि इधर सात आठ बनेगा, इधर आठ सात बनेगा, इधर आठ सात बनेगा, इधर आठ सात बनेगा, इधर भी आठ और सात रिप्लेस हो जाएंगे। यही होगा क्योंकि सभी सेवन और एट को आपस में इंटरचेंज करना है, तो बेहतर है हम पाँच और दो को रिप्लेस करके देखते हैं।
इसको उठा लिया, इक्वेशन सोल्व ना हुई, फिर टाइम टेकिंग, फिर डाउट आएगा यार ये होगा या नहीं होगा। तो जहाँ पर कम आपको लगे ना कि टाइम ज़्यादा कम से कम लग रहा है, उसको पहले उठाओ। पाँच और दो को रिप्लेस करके देखते हैं। ये हो गया बहत्तर डिवाइडेड बाय अट्ठारह, पाँच और दो रिप्लेस होगा, प्लस इक्कीस गुना आठ माइनस एटी फाइव, पाँच और दो को रिप्लेस किया है बस हमने, बाकी एज इट इज़ है। चलो आगे देखिए, ये कितना हो गया, चार प्लस, इसे अलग से सॉल्व कर दो, आठ दूनी सोलह, एक सौ अड़सठ माइनस पिचासी, एक सौ अड़सठ में चार जोड़ दो, कितना हो गया एक सौ बहत्तर। एक सौ बहत्तर में अगर मैं पिचासी माइनस करूं, बारह में से पाँच के बिल्कुल आ रहा है, देखो रिजल्ट आया ना, तो correct answer is option number C. ये क्वेश्चन कहीं ना कहीं आपके लिए हल्के टाइम टेकिंग हो सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर आपको डिजिट्स को आपस में इंटरचेंज करना है, फिर मेंटली करना होगा कि वो चीज़ें सेटिस्फाई कर रही हैं जो इनके बीच में साइंस इंक्लूडेड है। ठीक है, तो ये आपको ऑप्शंस जो हैं मेंटली ही सॉल्व करके देखने होंगे, हल्का सा हिट एंड ट्राई लगाना होगा, ज़्यादा नहीं। ओके, अगेन अब यहाँ पर है विच टू साइंस, कौन से दो साइंस को आपस में रिप्लेस करना चाहिए। तो यहाँ पर देखिए 646 भी है, 746 भी है, दिक्कत देने वाला क्वेश्चन हो गया ना। 646 क्या 19 का मल्टीपल है, चेक करना पड़ेगा। 646 अगर मैं 19 को ती, 30 से गुणा करूं तो हम 570 तक तो पहुंच जाएंगे। बाद में कितनी वैल्यू यहाँ पर ऐड हो रही है, छिहत्तर की, 19 के टेबल पे छिहत्तर भी आता है। तो कोशिश करो डिवाइड तो रिप्लेस करो ही मत किसी के साथ भी, डिवाइड तो हम रिप्लेस करेंगे नहीं, क्योंकि अगर मैं 19 को 34 से गुना करूं तो क्लियरली हमारे पास 646 रिजल्ट में आ रहा है। ओके, माइनस और मल्टीप्लाई को अगर हम रिप्लेस करेंगे, मल्टीप्लाई इधर आ गया, इधर रिजल्ट हमने कितना बताया था चौंतीस, चौंतीस गुणा सात सौ छियालीस, पता नहीं कितनी वैल्यू आएगी, निकालो इसे बाहर, ये नहीं आंसर होगा। मल्टीप्लाई और प्लस को अगर आपस में रिप्लेस करें, इधर मल्टीप्लाई आ गया, इधर प्लस, सात सौ छियालीस का बीस गुना चौदह हज़ार के करीब, निकालो बाहर, रिजल्ट तो तीन डिजिट में है। माइनस और प्लस अगर आपस में रिप्लेस करें, हाँ ये हो सकता है, इतना जायज़ है। मल्टीप्लाई और डिवाइड, मैंने कहा ना डिवाइड को कोशिश करो रिप्लेस मत ही करो, ठीक है। तो मतलब पॉजिटिव वाइब्स आ रही है कि सी ऑप्शन आंसर होगा, इसे ही उठा लो। छः सौ छियालीस बटा उन्नीस, मैंने कितना कहा था चौंतीस माइनस सात सौ छियालीस, सॉरी माइनस प्लस तो रिप्लेस करने वाले हैं, इधर प्लस इधर माइनस बीस गुना चौंतीस। आगे सॉल्व करते हैं, चौंतीस प्लस सात सौ छियालीस माइनस चौंतीस दूना अड़सठ, छः सौ अस्सी बना। अब देखो इसे सॉल्व करके रिजल्ट आना चाहिए सौ। अगर ये छः सौ अस्सी है तो ये सात सौ अस्सी बन रहा है, जी बिल्कुल बन रहा है। सात सौ छियालीस में चौंतीस जोड़ दो, सात सौ अस्सी, छः सौ अस्सी माइनस कर दिया, हंड्रेड हमारा फाइनल आंसर।
नेक्स्ट देखिए क्या है, फिर से साइंस को ही आपस में रिप्लेस करना है। कोशिश करेंगे उनतालीस तीन डिवाइड का साइन है, उनतालीस तीन का मल्टीपल भी है, तो कोशिश करेंगे इसे ना ही छेड़ें। ओके, बट माइनस डिवाइड है कहीं, माइनस डिवाइड अगर रिप्लेस हुए तो छब्बीस तेरह का भी मल्टीपल है, ये देखो बैठा हुआ है। चलो कोशिश करते हैं कौन सा ऑप्शन एलिमिनेट हो सकता है। अगर मैं मल्टीप्लाई और माइनस को आपस में रिप्लेस करूं, यहाँ पर मल्टीप्लाई आ गया छब्बीस गुना तेरह, छब्बीस गुना तेरह तो मतलब कितनी वैल्यू हो गई, तीन सौ के करीब, तीन सौ से भी ऊपर जाएगी, तो ये तीन सौ वैल्यू हो गई, ये हो गया तेरह। आगे क्या कर लेंगे बाकी दो साइंस, कहीं भी कभी भी आपको दो नहीं देंगे, तो मल्टीप्लाई और माइनस तो इग्नोर ही होगा। ऐसे नंबर के साथ खेलना है, माइंड में ही कैलकुलेशंस करनी होगी आपको। दूसरा ऑप्शन पकड़ते हैं डिवाइड एंड माइनस का। अगर मैं डिवाइड और माइनस को रिप्लेस कर दूँ तो रिजल्ट आ सकता है मेरे पास, क्योंकि डिवाइड अगर इधर आया तो छब्बीस तेरह का भी मल्टीपल है, तो ये ऑप्शन वैलिड हो सकता है। डिवाइड और मल्टीप्लाई को अगर हम रिप्लेस कर देंगे तो तीन बटा तेरह फ्रैक्शन जनरेट करेगा, इसको भी इग्नोर करके चलो। प्लस और माइनस, प्लस और माइनस अगर रिप्लेस हो जाएंगे तो ये भी आंसर कर सकते हैं, या तो बी आंसर है या तो डी, दोनों में से कोई एक पिक कर लेते हैं। तो कौन सा करें, बी कर लेते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, देखते हैं। बी नहीं तो फिर डी होगा आंसर। डिवाइड और माइनस को उनतालीस माइनस तीन गुना तेरह प्लस छब्बीस डिवाइडेड तेरह। तो चलो इसे सॉल्व करते हैं। उनतालीस माइनस ये उनतालीस कर सकते हैं एक ही स्टेप में, क्योंकि बीच में प्लस का साइन आ रहा है, इन दोनों का एक दूसरे के ऊपर कोई इंपैक्ट नहीं पड़ेगा। प्लस कितना हो गया दो, ये कैंसिल हो गया, रिजल्ट आ गया दो, सेटिस्फाइड। अगर आप डी ऑप्शन पिक करते ये नहीं तो फिर ये आंसर हो जाता, फिर आपको सॉल्व नहीं करना, फिर डायरेक्टली मार्क कर दो बी ऑप्शन। वो तभी कर सकते हो अगर आप बाकी ऑप्शन के साथ जो है वो श्योर हैं कि वो आपका आंसर तो कभी हो ही नहीं सकते, फिर आप ये स्टेप उठा सकते हो, अदरवाइज आपको वो भी करके देखना पड़ेगा सॉल्व। नेक्स्ट फिर से विच टू नंबर्स, कौन सी दो संख्याओं को आपस में इंटरचेंज किया जाना चाहिए। यहाँ पर डिजिट नहीं है, यहाँ पर नंबर्स हैं। चलो सॉल्व करके देखते हैं। सबसे पहले हिट एंड ट्रायल, ऑप्शन को ही उठा लो। बीस और सात अगर हम रिप्लेस कर दें, बीस और सात किया जा सकता है, बट अगर बीस और सात रिप्लेस कर देंगे तो पच्चीस गुणा बीस पाँच सौ के करीब वैल्यू आएगी। अगर ये पाँच सौ बना, ये होगा दस, अकेला बीस क्या दो सौ दस बनवा देगा बीच में बिना मल्टीप्लाई बिना डिवाइड के साइन के? नहीं बना सकता ना। तो ऑब्वियस सी बात है, अगर ये पाँच सौ होगी और ये दस होगी और बीच में बीस वाली वैल्यू दो सौ दस तक हमें नहीं पहुंचा सकता। माइंड में ही कैलकुलेशन करो, हल्की हल्की वैल्यू जो है प्लस माइनस के साथ है, इसको तो इग्नोर करके चलो।
पच्चीस और बीस, पच्चीस और बीस रिप्लेस किए जा सकते हैं, अगर पच्चीस सात मल्टीप्लाई कर दें तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ये वैलिड है, ये आंसर हो सकता है। बीस और चालीस को आपस में रिप्लेस कर सकते हैं, जी बिल्कुल कर सकते हैं ये भी, क्योंकि बीस और चालीस अगर रिप्लेस होंगे तो बीस चार का भी मल्टीपल है, वैलिड है, ये भी आंसर हो सकता है। डी ऑप्शन को पकड़ के देखते हैं, पच्चीस और चालीस, ये नहीं होगा क्योंकि अगर इधर पच्चीस आया तो वो चार का मल्टीपल नहीं है, फ्रैक्शन जनरेट कर देगा। दोनों में से आपकी चॉइस है, कोई भी पिक करो, सी भी कर सकते हो, बी भी कर सकते हो। चलो पहले बी कर लेते हैं, वो ना तो फिर ये आंसर है। अब मैं श्योर हूँ ये मेरे आंसर तो होंगे ही नहीं। चलो बी ऑप्शन को टारगेट करते हैं, कितना आया, बीस गुना सात प्लस पच्चीस माइनस चालीस डिवाइडेड बाय चार। करो सॉल्व, एक सौ चालीस प्लस पच्चीस माइनस कितना आ गया, दस। एक सौ चालीस और पच्चीस कितना हो गया, एक सौ पैंसठ माइनस दस, नहीं आ रहा ना दो सौ दस, देखो तो मतलब कि हमारा बी ऑप्शन भी बाहर, तो सी ही रहेगा, सी ही रहेगा। सॉरी मैंने ये एलिमिनेट कर दिए थे ना, सी ही रहेगा। चलो इसे सॉल्व, सेटिस्फाई करवाना है तो आप अप्लाई कर दीजिए वैल्यू, दो नंबर फ्री के बनेंगे ना, तो अप्लाई कर दो वैल्यू, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बीस और चालीस को रिप्लेस करना है, पच्चीस गुना सात प्लस चालीस माइनस बीस डिवाइडेड बाय चार। चलो ये कितना हो गया, ये हो गया एक सौ पचहत्तर प्लस चालीस माइनस कितना हो गया पाँच, हाँ बन सकता है। एक सौ पचहत्तर में चालीस जोड़ दो, दो सौ पंद्रह में पाँच कम करो, दो सौ दस। Final answer is option number C. चलो नेक्स्ट देखिए, अब यहाँ पर भी क्या करना है, विच टू नंबर्स, कौन सी दो संख्याओं को आपस में इंटरचेंज करें। तीन और नौ को रिप्लेस कर सकते हो, तीन और नौ अगर रिप्लेस होंगे ऑब्वियस सी बात है हो सकते हैं, छत्तीस नौ का भी मल्टीपल है, तीन का भी है, वैलिड है, हो सकते हैं। बत्तीस और छत्तीस रिप्लेस हो सकते हैं, नहीं, क्योंकि अगर इधर बत्तीस आया तो बत्तीस तीन का मल्टीपल नहीं है, फ्रैक्शन जनरेट कर देगा। ओके, इग्नोर करके चलो, वैसे एलिमिनेट मत करो, इग्नोर कर दो, क्योंकि अगर यहाँ पर बत्तीस आता भी है, बत्तीस बटा तीन गुणा नौ, तीन कंपनसेट हो रहा है ना फ्रैक्शन में बैठा हुआ, तो इसे एलिमिनेट मत करो, होल्ड पे रख लो, ठीक है। चौंसठ और छत्तीस हो सकते हैं, चौंसठ फिर से तीन का गुणा नहीं है, बट फिर वो तीन तीन नौ कंपनसेट हो रहा है, इसे भी होल्ड पे रख के चलेंगे। पॉजिटिव वाइब्स नहीं आ रही इतनी कि ये आंसर दे देंगे। नौ और चौंसठ हो सकते हैं, नौ और चौंसठ अगर कर दोगे रिप्लेस आपस में, तो अगर इधर वैल्यू आई बारह, छत्तीस को तीन से डिवाइड करोगे बारह, बारह गुना चौंसठ साढ़े सात सौ के करीब वैल्यू जाएगी। ये तो एलिमिनेट कर दो, डायरेक्टली चलेगा। हम पहले ए को ही टारगेट करके चलेंगे, बाकी जो हैं वो फिफ्टी फिफ्टी चांसेस हैं, आंसर दे भी सकते हैं नहीं भी दे सकते, क्योंकि ये रिप्लेसमेंट के बाद जो फ्रैक्शन क्रिएट कर रहे हैं वो फ्रैक्शन कंपनसेट होकर कैंसिल हो रहा है आगे बैठे नौ के साथ। आप करके भी देख सकते हो। हम ए ऑप्शन को पहले प्रायोरिटी दे देंगे। चलो देखते हैं, चौंसठ प्लस छत्तीस डिवाइडेड बाय नौ गुना तीन माइनस बत्तीस, इसे सॉल्व करके देखो।
चौंसठ प्लस ये कितना हो गया, चार, चार तीन बारह। मैंने एक ही स्टेप में इस इक्वेशन को सॉल्व कर दिया। माइनस बत्तीस, चौंसठ और बारह कितने हो गए, छिहत्तर में बत्तीस कम कर दो, चवालीस is the correct answer. Option A जो है वो चेंजेस में हमें करेक्ट आंसर दे रहा है। चलो विच टू नंबर्स, फिर से नंबर्स को ही आपस में रिप्लेस करना है। आप ध्यान दीजिएगा ये इक्वेशन लेंदी है और यहाँ पर हमें जो है ब्रैकेट्स को पहले प्रायोरिटी देनी है। अठहत्तर और पैंतालीस अगर रिप्लेस होंगे, आपस में इंटरचेंज होंगे, इधर आ गया पैंतालीस, बट पैंतालीस जो है वो अड़तालीस का मल्टीपल नहीं है, फ्रैक्शन क्रिएट कर देगा। ऐसे है देखो, अगर आप इसे कंपनसेट करके भी देखते हैं फिर भी पचहत्तर बटा छः आया ना, फ्रैक्शन तो क्रिएट हुआ, तो ये तो आंसर नहीं होगा। आप ए ऑप्शन को बाहर निकाल दो डायरेक्टली। छब्बीस और पंद्रह, अगर छब्बीस और पंद्रह रिप्लेस होंगे कर सकते हो, बट फिर अठहत्तर और अड़तालीस जो हैं वो एक दूसरे से एग्जैक्टली डिवाइड नहीं होंगे। हो सकते हैं फ्रैक्शन कंपनसेट हो जाएगा। देखो अठहत्तर बटा अड़तालीस मैंने करके दिखाया था ना, अड़तालीस आठ छः आया, फिर छः का मल्टीपल अठहत्तर भी है, या अठहत्तर जो है छः का मल्टीपल भी है, तो आप इसे होल्ड पे रख के चलो। अड़तालीस और उनतालीस ये कर सकते हो। देखो अगर इधर उनतालीस आ गया तो अठहत्तर से उनतालीस से जो है वो अठहत्तर एग्जैक्टली डिविजिबल है। इसमें पॉजिटिव वाइब्स आ रही हैं, हम इसे पहले पिक करेंगे अगर बाकी पे डाउट आया तो। पैंतालीस और अड़तालीस, अगर फिर से वही बात आ गई, पैंतालीस तो पहले भी था, अगर पैंतालीस इधर आया तो अठहत्तर पैंतालीस का मल्टीपल नहीं है, तो इसको भी इग्नोर करके चल सकते हो, ठीक है। प्रोबेबिलिटी कम इस पे है, ज़्यादा इस पे आ रही है प्रोबेबिलिटी, तो इसे सॉल्व करके देखो। अठहत्तर और उनतालीस, अड़तालीस और उनतालीस ही रिप्लेस होंगे, डिवाइडेड बाय उनतालीस गुना आठ प्लस छब्बीस गुना सात माइनस यहाँ पर क्या आ जाएगा, अड़तालीस प्लस पैंतालीस प्लस पंद्रह। चलिए सॉल्व करते हैं, ये कितना हो गया, दो, एक स्टेप में कर दूं, ये आ गया दो गुना आठ सोलह आ गया। मैं एक ही स्टेप में इसे सॉल्व कर रहा हूँ। प्लस छब्बीस को सात से करो, सात छिक बयालीस, सात दूनी चौदह, एक सौ बयासी माइनस अड़तालीस, पैंतालीस और पंद्रह यहाँ पर कितने हो गए हमारे पास, साठ। तो देखिए इससे रिजल्ट आपके पास दो सौ दस आता भी है या नहीं। आप डायरेक्टली पता क्या कर सकते हो, यूनिट डिजिट का भी रेफरेंस ले सकते हो। छः और दो आठ, आठ प्लस जीरो आठ, आठ में से आठ कम हो गया, माइनस है ना, यूनिट प्लेस तो जीरो आ रहा है, मतलब ये आंसर देगा फॉर श्योर। करके देख लेते हैं, सोलह और एक सौ बयासी, सोलह और एक सौ बयासी कितने हो गए, one ninety eight, one ninety eight plus sixty कितने हो गए, वन नाइन्टी एट प्लस सिक्सटी कितने हो गए, two fifty eight. Okay, two fifty eight में से फोर्टी एट कम कर दो, दो सौ दस, बिल्कुल एग्जैक्ट आंसर आ रहा है, तो correct answer is option number C.
अब ये आगे ज़्यादा हाई लेवल के क्वेश्चन, ये भी पिछले साल वाले में से ही उठाए हैं मैंने। अब यहाँ पर है which two signs and which two numbers, ऐसे कौन सी दो चिन्ह साइंस या कौन सी दो संख्याओं को आपस में बदला जाना चाहिए या आपकी जो इक्वेशन है यहाँ पर करेक्ट बन के आए। अब यहाँ पर देखो साइन भी है नंबर भी है। आप फोकस पता है क्या करो, साइन के साथ करो फिर नंबर के साथ, या पैरेलली भी कर सकते हो तो ज़्यादा बेहतर होगा। अगर मैं मल्टीप्लाई, ये थोड़े टाइम टेकिंग रहेंगे तो इसे आप इंस्टेंटली सॉल्व मत करना फर्स्ट राउंड में, सेकंड राउंड में सॉल्व करना है, नहीं तो फंस जाओगे। ओके, टाइम कंज्यूमिंग हो सकता है, नो डाउट ईजी रहते हैं, क्या है नंबर और साइन को ही तो रिप्लेस करना है, बट मैं एडवाइस यही दूंगा आपको फर्स्ट राउंड में मत सॉल्व करना, ये टाइम टेकिंग होगा। इसको सेकंड राउंड में अटैम्प्ट करके देखना, जब आप दूसरे राउंड में देखोगे कौन कौन से क्वेश्चन जो हैं वो मॉडरेट से हाई लेवल तक जा रहे हैं, तो ये मॉडरेट से हाई लेवल तक जा सकता है, तो इसको सेकेंड राउंड में सॉल्व करिएगा। अब अगर मैं मल्टीप्लाई और डिवाइड रिप्लेस कर भी देता हूँ, ध्यान से समझना ऑप्शन कैसे एलिमिनेट करना है, पिछले क्वेश्चन की तरह ट्रिक्स हैं और कुछ नहीं है। प्लस और माइनस, मल्टीप्लाई और डिवाइड रिप्लेस करता हूँ, इधर डिवाइड आ गया, एज्यूम करो इधर डिवाइड आ गया, सात और छः रिप्लेस होंगे ना, क्या बारह पाँच से डिवाइड होगा? नहीं होगा ना, फ्रैक्शन क्रिएट करेगा, ऑप्शन बाहर निकालो, न्यूमरल वैल्यू में आंसर आ रहा है। आगे देखो मल्टीप्लाई और माइनस रिप्लेस हो भी जाते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। छः और पाँच भी रिप्लेस हो रहे हैं, देखो मल्टीप्लाई और माइनस छः और पाँच रिप्लेस हो भी जाते हैं, तो सात क्या चार से डिवाइड हो रहा है? बिल्कुल भी नहीं हो रहा, फ्रैक्शन जनरेट हो रहा है, इसे भी बाहर निकालो। नेक्स्ट देखिएगा सी ऑप्शन पे आते हैं, डिवाइड और माइनस रिप्लेस होते हैं अगर, ये दोनों इधर आके चार बटा छः हो गया, बट चार जो है वो बारह से रिप्लेस हो रहा है, देखो बारह डिवाइड इधर आया, चार बारह से रिप्लेस होगा, ये बारह बटा छः मल्टीपल बन रहा है ना, तो ये मेरा आंसर हो सकता है, डेफिनेटली आंसर हो सकता है, बट एक बार हम डी ऑप्शन को भी नज़रअंदाज नहीं करेंगे। यहाँ पर देखिए बारह और चार इंटरचेंज हो रहे हैं, अगर इधर बारह आया तो सात बटा बारह तो रहेगा ही रहेगा, तो ये भी एलिमिनेट, आंसर आ गया करेक्ट सी ऑप्शन। अगर आपके पास बिल्कुल भी टाइम नहीं है, ऑप्शन एलिमिनेट हो गए, इसे मार्क कर दो, एट्टी टू नाइन्टी परसेंट मेरी गारंटी है कि आंसर एग्जैक्ट सही बनेगा ये। तो चलो इसे सॉल्व कर ही लेते हैं पहले, किस किस को रिप्लेस करना है, चार और बारह को, इधर चार गुना पाँच प्लस सात, डिवाइड और माइनस भी रिप्लेस हो रहे हैं, बारह डिवाइडेड बाय सिक्स, तो हमने इंटरचेंजेस अप्लाई कर दी। चलो ये हो गया बीस प्लस सात माइनस दो, सत्ताईस में से दो कम कर दो पच्चीस, सी ऑप्शन में हमारा करेक्ट आंसर आ रहा है। समझ में आया? तो जी जो चीज़ें हमने पीछे सीखी हैं वही चीज़ें आपको यहाँ पर इंप्लीमेंट करनी है, हल्का सा टाइम टेकिंग होगा, कॉम्बिनेशन है क्योंकि यहाँ पर साइंस का भी और नंबर्स का भी। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट देखिए क्या हो सकता है। अब दो डिजिट की बात की जा रही है, अंक, ये और ज़्यादा टिपिकल हो गया, डिजिट को रिप्लेस करना है। चलो देखते हैं, प्लस और सॉरी मल्टीप्लाई और डिवाइड इंटरचेंज करेंगे, मतलब डिवाइड यहाँ पर आ गया, मल्टीप्लाई इधर आ गया, आठ और तीन भी रिप्लेस होंगे, इधर आ गया आठ, इधर आ गया तीन। क्या बयासी तीन का मल्टीपल बनेगा? बयासी तीन का मल्टीपल नहीं है, तीन के टेबल पे एट्टी टू नहीं आता, ऑप्शन एलिमिनेट करो। कोशिश करना बस फ्रैक्शनल वैल्यू ना बने, आप इग्नोर करके चल सकते हो डायरेक्टली। उसके बाद आते हैं प्लस और डिवाइड, प्लस और डिवाइड रिप्लेस होंगे, इधर आ गया डिवाइड और इधर आ गया प्लस। उसके साथ साथ नौ और आठ भी रिप्लेस होंगे। नौ और आठ अगर रिप्लेस हो भी जाए तो इधर तो नौ और आठ नहीं आ रहा ना, और पैंसठ तेरह का मल्टीपल भी बन रहा है, तो ये मेरा आंसर हो सकता है। मैं इसे होल्ड पे रखूँगा, ये मेरा आंसर हो सकता है। हम बाकी ऑप्शंस को भी देख लेते हैं एक बार। ओके, ए ऑप्शन तो डायरेक्टली एलिमिनेट हो रहा है। माइनस और मल्टीप्लाई, अगर माइनस और मल्टीप्लाई रिप्लेस कर दिए, ये लो कर दिए एक बार, पाँच और आठ भी रिप्लेस होंगे, पाँच और आठ भी रिप्लेस होंगे, तो आठ इधर आ जाएगा, पाँच इधर आ जाएगा, बट पाँच और आठ यहाँ पर आपको नहीं दिखाई दे रहा ना, सॉरी पाँच और आठ रिप्लेस होगा, मैंने तीन कर दिया, बट इसके ऊपर तो कोई इंपैक्ट नहीं पड़ेगा। अब देखो ध्यान से, क्या उन्नीस एक सौ उन्नीस बत्तीस का मल्टीपल है? दूर दूर तक नहीं है। बत्तीस के टेबल पे एक सौ उन्नीस कब से आने लग गया? ये तो बाहर निकला। अब आती है बात डी ऑप्शन के ऊपर। आराम से रिलैक्स होके इन चीज़ों को मेंटली करना है आपने, प्रैक्टिस कर लोगे ना सफिशिएंट क्वेश्चन की, फिर बहुत ईजी लगने वाला है। प्लस और मल्टीप्लाई अगर रिप्लेस होंगे, इधर आ गया मल्टीप्लाई और इधर आ गया प्लस, इसी के साथ साथ दो और नौ भी रिप्लेस हो जाए अगर, दो और नौ, इधर आ गया दो और इधर आ गया नौ, क्या उनतालीस के टेबल पे एक सौ बारह आता है? उनतालीस के टेबल पे एक सौ बारह नहीं आता, ठीक है। यूनिट डिजिट उठा लो, नौ एकम नौ, यूनिट डिजिट नौ आ जाएगा, नौ दूनी अठारह, यूनिट डिजिट आठ आ जाएगा, नौ तिया सत्ताईस, सात आ जाएगा, नौ चौके छत्तीस। अब इतने मल्टीपल तो बन ही नहीं रहे, दो से ही गुणा, तीन से ही गुणा करने पे आप एक सौ बारह के करीब पहुंच रहे हो कहीं ना कहीं, बट फिर भी हमें यूनिट प्लेस नहीं दिखाई दे रहा, तो आप इस ऑप्शन को भी इग्नोर करके चलो। तो करेक्ट आंसर हमारा कहीं ना कहीं क्या दिखाई दे रहा है, ऑप्शन नंबर बी। हम ऑप्शन नंबर बी को ही प्रायोरिटी लेके सॉल्व करेंगे। अगर ये ना हुआ हम फिर से वापस आएंगे इसके ऊपर, क्योंकि बाकी तो कभी भी नहीं हो सकते, हमने देखा भी है इस चीज़ के बारे में। चलो नौ और आठ को रिप्लेस करते हैं और प्लस और डिवाइड, पैंसठ डिवाइड तेरह माइनस एक सौ कितना बनेगा, आठ, क्योंकि नौ और आठ रिप्लेस होंगे। उसके बाद प्लस इधर आ जाएगा बत्तीस गुणा नौ, समझ में आई बात, क्योंकि नौ और आठ इंटरचेंज हो रहे थे। ये हो गया कितना, पाँच माइनस एक सौ अठारह प्लस नौ दूनी अठारह, एक, नौ तिया सत्ताईस और एक अट्ठाईस।
ओके, चलो 288 में 118 कम कर दो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता हम पहले प्लस करें या माइनस करें। 118 कम करेंगे तो 170 आ गया, 170 में 5 जोड़ दो, ये प्लस की वैल्यू है, 175 हमारा करेक्ट आंसर दे रहा है option number B. Okay, next again वही चीज़ें इंप्लीमेंट करते हैं। सात और नौ और प्लस और मल्टीप्लाई, पहले प्लस और माइनस, पहले साइन करोगे तो वो ज़्यादा बेहतर होगा, आप करने का तरीका भी देख रहे हो मेरा। प्लस और मल्टीप्लाई आपस में इंटरचेंज करो, इधर आ गया प्लस और इधर आ गया मल्टीप्लाई। पहला स्टेप, सात और नौ को आपस में रिप्लेस करो, इधर आ गया नौ और इधर आ गया सात। अब चेक करो क्या पचानवे नाइन्टी फाइव तेरह का टेबल पे आता है, तेरह को सात से गुणा करोगे तो नाइन्टी वन आएगा, सॉरी डिवाइड तो इधर है भी नहीं, मोर ओवर आठ बटा पाँच आ गया ना, फ्रैक्शन जनरेट कर रहा है, फ्रैक्शन जनरेट कर रहा है, इसे तो इग्नोर करके चलो। अब हम आते हैं ऑप्शन नंबर बी के ऊपर, माइनस और डिवाइड रिप्लेस होगा, इधर आ गया डिवाइड, इधर आ गया माइनस का साइन, पाँच और आठ भी रिप्लेस होंगे, इधर आ गया पाँच और आठ, हम कर देंगे पाँच को आठ के साथ रिप्लेस, अठहत्तर तेरह का मल्टीपल है, तेरह छः अठहत्तर, ये आंसर हो सकता है बी, ये हमारा आंसर हो सकता है। तीसरे पे आते हैं, तीसरे ऑप्शन पे आते हैं, टी माइनस और मल्टीप्लाई अगर रिप्लेस करें, इधर आ गया माइनस और मल्टीप्लाई, रिप्लेस कर दिया। दूसरी बात, तीन और पाँच भी रिप्लेस होगा, अगर मैं डिवाइड जहाँ पर बैठा हुआ ना वहाँ पर रिप्लेसमेंट करके देखो तो ज़्यादा बेहतर पता चलेगा आपको कि वो एलिमिनेट हो सकता है नहीं, क्योंकि फ्रैक्शन बनाने वाला एक ही साइन होता है डिवाइड। अगर फ्रैक्शन क्रिएट हो रहा है उस डिवाइड का साइन के साथ उन डिजिट्स को रिप्लेस करने पे, फ्रैक्शन क्रिएट हुआ तो एलिमिनेट कर दो या इग्नोर करके चलो। अब अगर मैं तीन और पाँच को रिप्लेस करूँ, देखो इधर तीन आ गया, आठ तीन का मल्टीपल थोड़ा है, ये भी बाहर निकलेगा। अब आएंगे किसके ऊपर हम, ऑप्शन नंबर डी के ऊपर, डिवाइड और मल्टीप्लाई, इधर आ गया डिवाइड और इधर आ गया मल्टीप्लाई, आठ और तीन भी रिप्लेस हो रहे हैं। अगर इधर तीन आ भी जाता है, उन्नीस तीन का मल्टीपल कब से बन गया, ये भी एलिमिनेट। फिर से हमारा आंसर यहाँ पर क्या क्रिएट होने जा रहा है, ऑप्शन नंबर बी। पिक करके देखते हैं, चलो पाँच और आठ रिप्लेस होगा, माइनस और डिवाइड, पाँच और आठ रिप्लेस होगा, माइनस और डिवाइड, पाँच और आठ, आठ को पाँच से, पाँच को आठ से, माइनस के साथ डिवाइड। ये हमारी इक्वेशन बनेगी। इसे सॉल्व करके देखते हैं 93 आता है नहीं। ये कितना हो गया, छः प्लस ये कितना हो गया, कर सकते हैं एक ही स्टेप में क्योंकि बीच में प्लस का साइन है, एक दूसरे ऊपर कोई इम्पैक्ट नहीं डालेंगे। माइनस आठ, पचानवे में छः जोड़ दो, एक सौ एक में आठ कम कर दो, नाइन्टी थ्री हमारा correct answer. I think clear हो रहा होगा। ये बहुत ईजी लेवल के होते हैं वैसे क्वेश्चन, हल्के से टाइम टेकिंग लगेंगे अगर आपने प्रैक्टिस बिल्कुल भी नहीं की हुई। पिछले टाइप से रिलेटेड अगर आपकी कोई डाउट नहीं है, हर एक चीज़ की क्लियरिटी है, फिर बहुत ईजी लगेंगे कि उन दोनों चीज़ों का कॉम्बिनेशन है। फिर से कौन से दो डिजिट और साइन को रिप्लेस किया जाना चाहिए, कौन से दो डिजिट और साइन को रिप्लेस किया जाना। चलिए पहला ऑप्शन डिवाइड और माइनस, इधर आ गया माइनस और इधर आ गया डिवाइड। दो और तीन को रिप्लेस करना है, जहाँ डिवाइड है वहाँ कोशिश करो रिप्लेसमेंट की। चौंतीस क्या सोलह का मल्टीपल है? नहीं है, इग्नोर करके चलो। ओके, दूसरे ऑप्शन पे आते हैं, प्लस और माइनस, इधर आ गया माइनस का साइन और इधर आ गया प्लस का साइन। सात और छः भी रिप्लेस होंगे, इधर आ गया छः, सात में सात नहीं इंटरचेंज हो रहा। छियानवे चौबीस का मल्टीपल है, चौबीस चौक छियानवे, ये मेरा आंसर हो सकता है। ओके, ये पिछले साल वाले जैसे क्वेश्चन है। अब एक चीज़ आपने देखी होगी ना, मतलब एग्जामिनर भी कहीं ना कहीं आपके साथ रहमदिली दिखा देता है, क्योंकि कैंडिडेट अगर ऑप्शन के थ्रू क्वेश्चन सॉल्व करेगा ना, पहला नहीं तो उसे दूसरे ऑप्शन में आंसर मिल जाएगा। वो भी कहेगा चले यार कोई बात नहीं, पहला ऑप्शन से किया ना तूने ट्राई, चलो दूसरे में ही तेरे को आंसर दे देता हूँ, ज़्यादा तेरा टाइम वेस्ट ना हो। हमने पिछले तीन क्वेश्चन किए और तीनों में ही बी ऑप्शन आ रहा था, इसमें भी बी लग रहा है देखो। ओके, बाकी देखेंगे अभी, अभी मैं श्योर नहीं हूँ, जस्ट एक नॉर्मल सी बात डिस्कस की है। डिवाइड और प्लस, इधर आ गया प्लस और इधर आ गया डिवाइड। चार और सात, अगर मैं इधर चार लगा भी देता हूँ सात की जगह, पाँच बटा चौंतीस फ्रैक्शन क्रिएट कर रहा है, बाहर निकालो। उसके बाद यहाँ पर आइए, प्लस और मल्टीप्लाई, प्लस मल्टीप्लाई, दो और तीन, दो और तीन अगर रिप्लेस करेंगे, इधर तीन आ गया। अब 97 डिवाइडेड बाय चौंतीस बनेगा ना, तो चौंतीस के टेबल पे 97 नहीं आता, तो मतलब ये भी एलिमिनेट हम कि, किसको करके देखेंगे इंटरचेंज, जो बी ऑप्शन में हमें कंडीशंस रिक्वायर्ड है। चलो बी ऑप्शंस वाली अप्लाई करते हैं, सात और छः प्लस और माइनस, सात और छः प्लस और माइनस, प्लस प्लस माइनस होंगे, सात और छः भी होंगे। ओके, सात और छः कर दिए, प्लस माइनस कर दिए। इंटरचेंज ध्यान से करना, मैं पहले बार बार बोल रहा हूँ, सात और छः तो होंगे, अब इधर भी सात है, ये भी छः से कन्वर्ट होगा, इंटरचेंज करेगा। ये नहीं कि सिर्फ दो ही अपनी मर्जी से पकड़ लिए। अगर छः सात के साथ इंटरचेंज हो रहा है तो चाहे दस बार आपको यहाँ पर सात दिखे, वो सात छः में कन्वर्ट होगा ही होगा। चलो इसे सॉल्व करते हैं, चार प्लस, इसे सॉल्व कर दो एक ही स्टेप में, माइनस छत्तीस, पिचासी और चार कितने हो गए हमारे पास, एट्टी नाइन। एट्टी नाइन में छत्तीस कम कर दो, बिल्कुल ठीक है, फिफ्टी थ्री हमारा जो है वो रिजल्ट निकल के आ रहा है। नेक्स्ट फिर से देखिए, माइनस प्लस, इधर प्लस इधर माइनस, उसके बाद आठ और दो, इधर दो लगा दो, भाई ये बन रहा है नाइन्टी टू फोर का मल्टीपल है, तो हम इसे इग्नोर नहीं करके चलेंगे, ये हमारा आंसर हो सकता है। पकड़ते हैं हम दूसरा ऑप्शन, मल्टीप्लाई और डिवाइड, इधर मल्टीप्लाई और इधर डिवाइड, पाँच और आठ, अगर इधर आठ रख दें तो छियानवे देखो आठ का भी मल्टीपल है, तो मेरा आंसर तो ये भी हो सकता है। ओके, अभी तक कोई ऑप्शन नहीं हमारा इग्नोर हुआ। तीसरा ऑप्शन पकड़ते हैं, प्लस और डिवाइड, इधर प्लस आ गया, इधर डिवाइड आ गया, इधर प्लस आ गया, इंटरचेंज कर दिया। पाँच और नौ, अगर इधर छप्पन रख भी देते हैं तो एक सौ छब्बीस छप्पन के टेबल पे नहीं आता, फ्रैक्शन क्रिएट करेगा, तो आप इसे इग्नोर कीजिए। शुक्र है एक ऑप्शन तो एलिमिनेट हुआ। मल्टीप्लाई और माइन डिवाइड, डिवाइड और मल्टीप्लाई, इधर मल्टीप्लाई और इधर आ गया डिवाइड, उसके साथ छः और चार, अगर इधर चार आ भी जाता है छः की जगह तो नाइन्टी फोर फाइव का मल्टीपल नहीं है, फ्रैक्शन क्रिएट करेगा, इसे भी बाहर निकालो। अब इन दोनों में से मेरा आंसर है एक, बार बार हम बी ऑप्शन देख रहे हैं, थक गए हैं थोड़ा, चलो एक को देख लो, अगर वो नहीं तो फिर वो आंसर होगा, क्या कर सकते हैं। चलो ए ऑप्शन वाली कंडीशन हम अप्लाई करने वाले हैं, आठ और दो माइनस और प्लस, आठ और दो माइनस और प्लस, आठ और दो, इधर आ गया आठ माइनस और प्लस गुना पाँच, कर दिए रिप्लेसमेंट। चलो इधर आ जाओ, कितना आएगा ट्वेंटी थ्री प्लस एक सौ छियासी माइनस छः पाँच तीन तीस तीन पैंतालीस चार सौ अस्सी, ठीक है जी। चलो उम्मीद तो कम है कि दो सौ छियासठ तक पहुँचे हम। माइनस में रिजल्ट आएगा क्योंकि ये वैल्यू जुड़ के भी ये वैल्यू जो है वो बड़ी रहेगी, इससे माइनस में आंसर आएगा, तो ए ऑप्शन तो निकला बाहर। फिर से हमें ट्राई करना होगा कौन सा, option number B. Option number B choose करते हैं, पाँच और आठ डिवाइड और मल्टीप्लाई, डिवाइड और मल्टीप्लाई, पाँच और आठ, अरे पाँच और आठ रिप्लेस होना था, इधर आ जाएगा क्या, हाँ मल्टीप्लाई डिवाइड भी होना था ना, इधर मल्टीप्लाई का साइन है, ओके। चलो एक सौ छब्बीस प्लस छियानवे डिवाइडेड बाय आठ, क्योंकि पाँच और आठ रिप्लेस हुए। इसको सॉल्व करें, चार सौ में से बीस कम कर दो, तीन सौ अस्सी माइनस एक सौ छब्बीस प्लस बारह, हाँ ये हो सकता है आंसर। देखो तीन सौ अस्सी में एक सौ छब्बीस कम कर दो, तीन सौ अस्सी में पहले एक सौ बीस कम करो, कितना आ गया दो सौ साठ, दो सौ साठ में छः और कम करो टू फिफ्टी फोर, टू फिफ्टी फोर में अगर ट्वेल्व जोड़ दें बिल्कुल आ रहा है। यहाँ पर भी देखो हमारा आंसर क्या आ रहा है, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। चलो जी दैट्स इट, काफ़ी हो गए ना क्वेश्चन। तो ये टॉप लेवल के थे, अब आपको रियलाइज़ हो भी गया होगा ये वीडियो देख के। शेयर करना मत भूलना, अगर आपको अच्छा लगा है सेशन, काफ़ी अच्छी ट्रिक्स आपको पता चली हैं तो लाइक ज़रूर कर देना और बाकियों के साथ शेयर भी कर दो। चैनल को सब्सक्राइब करो, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना मत भूलना क्योंकि इसकी पीडीएफ आपको वहीं पर ही मिल जाएगी, ओके। और अगर आप नए हैं, बिगिनर हैं, बेस्ट वे के साथ अगर आप सीखना चाहते हो reasoning, बाकी आपको मेरा पढ़ाने का तरीका पता चल ही चुका है। अगर पसंद आया है तो reasoning के कोर्स के लिए इनरोल कर सकते हैं। उसके लिए आपको जस्ट ऐप डाउनलोड करनी है, इसका लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। ओके, या डायरेक्टली प्ले स्टोर पे जाइए, ऐप डाउनलोड कर लीजिए। बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जो हमें बाकियों से टोटली डिफरेंट बनाती हैं, बहुत सी हेल्पफुल चीज़ें हैं। अगर आपको कोर्स से रिलेटेड कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेरी है, तो ये हमारा ऑफिशियल नंबर है, कभी भी कॉल करके पूछिए। ओके, तो ये रहा हमारा Mathematical operation का केस। बहुत ईजी वाले क्वेश्चन मैंने नहीं पिक किया, मैं डायरेक्टली बोलता हूँ, क्योंकि हम टिपिकल लेवल जहाँ पर आता है ना कि दिक्कत हो सकती है कैंडिडेट को, फिर वही क्वेश्चन चूज़ किए हैं। बाकी अगर आप बिगिनर हैं और हल्का सा ओवरव्यू लेना चाहते हैं, किसी और से पढ़ रखे हैं, पॉलिशिंग चाहते हैं हर एक चीज़ की, बारह घंटे की रिवीजन वीडियो आपको मिल जाएगी, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। डबल स्पीड के साथ उसे देख सकते हैं। बहुत सी चीज़ें आपको नहीं सीखने को मिलेंगी, गारंटी के साथ कहता हूँ, क्योंकि इस बार जो है लेवल पिछले साल की तरह ऑब्वियस सी बात है बढ़ के आएगा। कोई स्किप ना हो बस आपके माइंड में कोई भी पॉइंट किसी भी चैप्टर को लेके, तो वो वीडियो भी आप देख सकते हो। बाकी मिलेंगे जल्दी ही अगली वीडियो के साथ, बहुत ही बेहतरीन लेवल के क्वेश्चन के साथ, नए चैप्टर के साथ। तब तक के लिए बस पढ़ते रहो, जोर लगा दो, इस बार एग्ज़ाम आपका क्लियर होना ही चाहिए, ठीक है। टीयर वन में, टीयर वन क्लियर कीजिए, टीयर टू में पूरी हेल्प मिलेगी। चलिए, take care, bye bye, thank you so much.